Hello, very good evening friends. कौन कौन आ चुके हैं भाई? Sat, Pratham, Yashika, Aditi, Komal good evening, Indrakant, Piyush, Mahima, Harshita good evening. आप जैसे कोई जीत, थैंक यू बेटा। Shreyansh good evening, Khushi good evening, Richa good evening. हाँ बेटा जी thank you. Siddharth good evening, Raj good evening, Sejal good evening, Piyush good evening, Palak, Saket, Aman, Ajay very very good evening, Sanskar good evening बेटा, Harshita, Raghav okay, Srishti very good evening, Wasim good evening, Aman good evening बेटा, आर्ची बेटा गुड इवनिंग। सबसे पहले आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत बधाई हो और माता लक्ष्मी की कृपा आप पे बनी रहे। लेकिन उसके पहले अभी हमको सरस्वती माता की कृपा की ज़्यादा आवश्यकता है, तो सरस्वती माता की कृपा बनी रहे आपके ऊपर और ये जो आने वाला नेक्स्ट मंथ है वो आपके लिए बड़ा शुभ हो। तो इसी मंगल कामना के साथ हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं दिवाली के बाद एक नया टॉपिक जिसका नाम है एनपीओ। हैप्पी दिवाली बेटा आप सबको। तो मेरे ख्याल से हाँ जी छः इकतीस हो चुकी है, तो बहुत ही <clears throat> शुभ घड़ी आ चुकी है हमारी पढ़ाई की। तो अब हम सीधा स्टार्ट करते हैं बेटा। मैंने आपको बता दिया कि आज मैं क्या करने वाला हूँ। एनपीओ का टॉपिक हम स्टार्ट करने वाले हैं क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी की दिक्कत आती है बच्चों को। तो इस टॉपिक को कंसाइनमेंट में मुझे लगता है कि आपको काफ़ी बेनिफिट मिला, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आए आप लोगों के। तो वैसे ही अब हमको एनपीओ के साथ करना है बेटा। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको जो एनपीओ का टॉपिक है ये हमारे एग्जाम में आखिर वेटेज कितने का रखता है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमको मार्क्स ओरिएंटेड रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बता दूं आपको ये एग्जाम में चार एग्जाम हो चुके हैं आपके, तो चार एग्जाम में तीन एग्जाम में क्वेश्चन आ चु-, ये एनपीओ के ऊपर क्वेश्चन आ चुके हैं। एक बार सोलह मार्क का, उसके बाद टेन मार्क का, उसके बाद टेन मार्क का, और लगातार पिछले तीन अटेम्प्ट में एनपीओ के ऊपर क्वेश्चन आया है। और एनपीओ का टॉपिक है भी ऐसा कि ऐसा नहीं लगता मुझे कि एग्जाम में क्वेश्चन इसके ऊपर नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। देखो बेटा अभी जो मोस्ट डिमांडिंग दो टॉपिक है, एक एनपीओ कंसाइनमेंट के बाद एनपीओ और एक स्टॉक टेकिंग। तो एक बात बता दूं मैं आपको, स्टॉक टेकिंग की जहां तक बात है ना, तो थोड़ा सा टेक्निकल टफ लगता है, मैं जरूर कराऊंगा, लेकिन वो एग्जाम के लिए अच्छी बात क्या है, एग्जाम में इतना ज़्यादा उसका वेटेज नहीं है। मतलब इन्वेंट्री के टॉपिक में हर बार एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आता, कभी-कभी आता है, कभी-कभी आता है। और इन्वेंट्री के टॉपिक में एक तो कभी आता है, और उसमें से भी ये जो स्टॉक टेकिंग है वो भी कम आएगा। मतलब उसको ज़्यादा लोड मत लेना, है ना, ज़्यादा लोड मत लेना। हालांकि आप चिंता मत करो, मैं आपके साथ हूँ, मैं कराऊंगा आपको अच्छे से, ठीक है बेटा। तो अभी लेकिन एनपीओ का जो टॉपिक है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो मैं एनपीओ में क्या कराने वाला हूँ बता देता हूँ आपको। मैं इसमें मेनली कॉन्सेप्ट का रिवीजन कराऊंगा विथ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स, और जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन आंसर है ना ये मैं आपके आरटीपी से लूंगा, और कुछ कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए मुझे और कुछ जरूरत होगी तो मैंने खुद के भी कुछ क्वेश्चन डेवलप करके रखे। तो ये पूरे कंप्लीट नोट्स बने हुए हैं, और ये जो नोट्स है जब एनपीओ का टॉपिक अपना एंड होगा तो उस समय ये नोट्स मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। तो चलिए बेटा, अब हम ज़्यादा समय नहीं लेते क्योंकि समय की कमी है हमारे पास, तो हम बेटा स्टार्ट करते हैं। ओके चलिए बेटा, सरस्वती माता का नाम लेके हम स्टार्ट करते हैं। फटाफट बात करेंगे बेटा, जो इजी चीज़ है लेकिन जो टफ चीज़ें हैं जो मुझे आपको सिखानी है। आज का मेन मेरा कॉन्सेप्ट आएगा फंड बेस्ड अकाउंटिंग और ऐसे कुछ एडजस्टमेंट जो हर क्वेश्चन में आते ही आते हैं। चलिए बेटा, और ये स्पेशल नोट्स मैंने तैयार किए हैं आप लोग के लिए। चलिए मैं स्टार्ट करता हूं बेटा। एनपीओ के टॉपिक में तीन चीज़ों का इंपॉर्टेंस होता है, आपको मालूम है। एक रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट बनाने बोलता है आपको, एक इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट और एक बनाना पड़ता है आपको बैलेंस शीट। मतलब ये तीन चीज़ों को समझ लिया जाए तो एनपीओ आपका खत्म। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं रिसीट पेमेंट अकाउंट का, तो ये पूरा पूरा receipt and payment account is equal to cash book, जो हमने बचपन में पढ़ा था और जो हमारे लिए सबसे इजी है, है ना। कैश बुक में क्या होता है बेटा आपको मालूम है, कैश बुक में दो ही साइड होता है, एक साइड होता है रिसीट साइड और एक होता है पेमेंट साइड। तो जो अपना आरपीए, इसको अपन प्यार से क्या बोलते हैं, आरपीए। जो अपना आरपीए है ना वो बहुत ही आसान है, एक साइड रिसीट आएगा, एक साइड पेमेंट आएगा, इसके ऊपर बात करेंगे। सेकंड इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट, ये पूरा पूरा अपना पीएल अकाउंट के समान है। तो एक तरफ इनकम आएगा, एक तरफ एक्सपेंस आएगा। लेकिन आपको मालूम है कि जो एनपीओ है इनका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना नहीं होता, तो ये लोग पीएल अकाउंट वर्ड यूज नहीं करते, बल्कि उसकी जगह वर्ड यूज करते हैं इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, ठीक है जी। और बैलेंस शीट तो बैलेंस शीट एसेट लायबिलिटी आती है। तो अब पहले तीनों को मैं फटाफट बता दूं आपको। सबसे पहले आरपीए अकाउंट। देखिए बेटा, आरपीए अकाउंट की शुरुआत होती है ओपनिंग बैलेंस से, और आपको मालूम है कैश जो होता है वो आपकी एसेट है, तो हर, हर एसेट का डेबिट बैलेंस होता है, तो ओपनिंग बैलेंस कहाँ पे लिखते हैं, डेबिट साइड, जबकि क्लोजिंग बैलेंस की साइड लिखते हैं क्रेडिट साइड। तो अब एक, एक खास बात यह है कि इसमें कैश हो या बैंक हो, दोनों का बैलेंस आरपीए अकाउंट में आएगा, कैश बैलेंस भी आएगा, बैंक बैलेंस भी आएगा। अब आपको एक बात मालूम है कि कैश का हमेशा डेबिट बैलेंस होगा, तो जो कैश का ओपनिंग बैलेंस वो हमेशा डेबिट में ही आएगा, ठीक है। लेकिन बैंक का दोनों बैलेंस हो सकता है। बैंक में डिपॉजिट है मतलब एसेट है तो डेबिट बैलेंस है, लेकिन बैंक का कभी-कभी ओवरड्राफ्ट भी हो सकता है। तो अगर ओडी हुआ तो इसका ओपनिंग बैलेंस की साइड आएगा क्रेडिट साइड। ध्यान ये रखना है कि जो अपना आरपीए अकाउंट है ना उसमें कैश और बैंक दोनों प्रकार के ट्रांजैक्शन यहाँ पे रिकॉर्ड होंगे।
दोनों टाइप का बैलेंस हो सकता है, डेबिट बैलेंस भी हो सकता है, क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है, लेकिन क्रेडिट बैलेंस केवल किसका होगा, बैंक ओवरड्राफ्ट का। ओके, इसके बाद सेकंड नंबर क्या लिखा देखो आप, all cash and bank receipt. आप चाहे कैश में जमा करें या बैंक, जो भी कैश आ रहा है या बैंक में पैसा जमा आ रहा है, चाहे वो कैपिटल नेचर का हो या रेवेन्यू नेचर का हो, पैसा पैसा होता है बेटा, पैसे का कोई रंग नहीं होता। मतलब पैसे का कोई, अ, रिसीट का मतलब क्या हो गया, कोई भी पैसा आ रहा है, चाहे मैं, चाहे मुझे सेल के रूप में पैसा आ रहा है, अगर एनपीओ की बात करूं मैं, अगर डोनेशन के रूप में पैसा आ रहा है, या मैंने कोई एसेट को बेच के पैसा मिला, पैसा अगर आया तो रिसीट साइड आएगा, चाहे वो कैपिटल हो या रेवेन्यू हो। इसके बाद और खास बात क्या लिखा देखो ब्रैकेट में, relating to current year, previous year, future year. मतलब बेटा सबसे खास बात क्या है, पैसा आपको आ गया ना तो रिसीट पेमेंट में आएगा, चाहे पैसा इस साल का हो, चाहे पैसा इस साल से रिलेटेड हो, या पिछले साल का कोई पैसा इस साल आ रहा है, या अगले साल का पैसा आपके पास आ गया, तो अगर आपको कैश मिल रहा है, चाहे, चाहे भूत भविष्य या वर्तमान किसी भी समय का पैसा वो यहाँ पर आएगा, चाहे कैपिटल रिसीट का हो या रेवेन्यू रिसीट का हो, पैसा आ गया चाहे कैश में हो या बैंक में हो, वो अपना डेबिट साइड में आएगा। और अब, अब क्रेडिट साइड में देखो बेटा, जिसको हम बोलते हैं payment side, all cash and bank payment, कोई भी पेमेंट हो रहा है, चाहे कैश से पेमेंट हो रहा है या बैंक से पेमेंट हो रहा है, चाहे कैपिटल का हो या रेवेन्यू का हो, मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर का हो या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का हो। आपको मालूम है ना बेटा कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है, एसेट। चाहे आप एसेट परचेस कर रहे हो तो भी आएगा पेमेंट, या आप सैलरी का पेमेंट कर रहे हो, रेवेन्यू एक्सपेंस कर रहे हो तो भी आएगा। और वो पेमेंट कोई भी साल का हो, current year, previous year, future year, पैसा जा रहा है ना तो यहां पर आएगा। और आखिरी में बच जाता है बेटा बैलेंस, आपको मालूम है क्लोजिंग बैलेंस, ठीक है। तो कैश का क्लोजिंग बैलेंस हमेशा, कैश अपना एसेट है तो हमेशा क्लोजिंग बैलेंस की साइड आएगा, क्रेडिट साइड। लेकिन आपको मालूम है बैंक ओवरड्राफ्ट का अगर क्लोजिंग बैलेंस हुआ तो किस साइड आएगा, डेबिट साइड। ओके, तो ओपनिंग बैलेंस के ऑपोजिट में आता है क्लोजिंग बैलेंस, ये आपको अच्छे से मालूम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक खास बात नोट क्या लिखा देखो आप, it doesn't include non cash item such as depreciation etcetera. RP account में डेप्रिसिएशन कभी नहीं आएगा क्योंकि डेप्रिसिएशन एक नॉन कैश एक्सपेंस है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बेटा, अब सेकंड नंबर बात करते हैं इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। तो इनकम एक्सपेंडिचर के को बनाते समय एक बात का ध्यान रखिएगा कि ये एक्रूअल कॉन्सेप्ट पे बेस होता है। अपना जो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट बनेगा ना एनपीओ का, it is based on accrual system. और अक्रूअल सिस्टम का मतलब आपको मालूम है बेटा कि करेंट ईयर से रिलेटेड जो भी इनकम होगी या करेंट ईयर से रिलेटेड जो भी एक्सपेंस होगा वो यहाँ पर रिकॉर्ड होगा, चाहे पैसा मिला नहीं मिला या हमने किसी को पेमेंट किया हो या नहीं किया हो। तो सबसे ऊपर मैं क्या लिख दिया, it is based on accrual concept, ठीक है। इसीलिए जब आप इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाओगे ना तो आपको, आ, आपको आउटस्टैंडिंग का, प्रीपेड का, अक्रूड का, अनअक्रूड का, ये सब एडजस्टमेंट करके हम निकालते हैं कि करेंट ईयर से रिलेटेड हमारी इनकम एक्सपेंडिचर क्या है। तो ये देखिए यहाँ पे, अ, एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर में क्या लिखा है, करेंट ईयर का रेवेन्यू एक्सपेंसेस आएगा।
और इनकम साइड क्या लिखा है, करेंट ईयर का रेवेन्यू इनकम आएगा, खत्म बात। मतलब ये, ये वर्ड इतना इंपॉर्टेंट है। एक तो करेंट ईयर, भाई आप इनकम एक्सपेंडिचर करेंट ईयर का बना रहे हो तो करेंट ईयर से रिलेटेड इनकम है वही आएगी बस। मतलब ये मान लो कि अगर मुझे किसी ने, अगर मेरा एनपीओ है तो मेरी इनकम होती है डोनेशन, अगर किसी ने मुझे अगले साल membership fees, for example membership fees, अगर किसी ने मुझे अगले साल की मेंबरशिप इस साल दे दिया तो वो फ्यूचर ईयर की है, वो मेरी इनकम में इस बार नहीं आएगा, केवल करेंट ईयर की इनकम में वो आएगा और करेंट ईयर का एक्सपेंस आएगा, और वो भी कौन सा बेटा, रेवेन्यू। देखो क्या लिखा है, रेवेन्यू, मतलब कैपिटल रिसीट और कैपिटल एक्सपेंडिचर इसमें नहीं आएगा। ओके, और जो डिफरेंस है वो या तो सरप्लस होगा या डेफिसिट होगा, बताने की जरूरत नहीं बेटा। सरप्लस का मतलब यहाँ पे क्या होता है, प्रॉफिट, और डेफिसिट का मतलब क्या होता है, लॉस। ओके, अब नोट में क्या लिखा है, non cash expenditure like depreciation also appear in income and expenditure account. तो डेप्रिसिएशन जो है ना वो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में आएगा, मालूम है आपको। अब मैं थर्ड पॉइंट पे आता हूं, बैलेंस शीट। ओके, चलिए बैलेंस शीट में क्या लिखा है, generally opening balance sheet is prepared to calculate opening capital fund. बेटा आपको मालूम है ये रिवीजन है, पहले मैं बता दूं बेटा रिवीजन है, मतलब ये हम ये मान के चल रहे हैं, मैं ये मान के चलता हूं कि आपने एनपीओ पढ़ लिया है, ठीक है। तो आपको मालूम है हर क्वेश्चन में लगभग आपको दो बैलेंस शीट बनानी होती है, एक ओपनिंग और दूसरा क्लोजिंग। क्लोजिंग बैलेंस शीट तो बनाते हैं क्योंकि एसेट लायबिलिटी का लिखना पड़ता है, पर ओपनिंग बैलेंस शीट क्यों बनाते हैं, क्योंकि हमको निकालना पड़ता है ओपनिंग कैपिटल, कैपिटल फंड। तो ओपनिंग कैपिटल तभी निकल पाएगी जब आप ओपनिंग कैपिटल बनाओ। तो ओपनिंग कैपिटल में क्या करोगे, एक तरफ एसेट लिखोगे, दूसरी तरफ लायबिलिटी लिखोगे, और जो बैलेंसिंग फिगर है ना वो आ जाएगा आपका ओपनिंग कैपिटल फंड। क्योंकि आपको मालूम है हमने बहुत पहले जर्नल में एक, अ, इक्वेशन पढ़ा था, asset is equal to capital plus liability. तो कैपिटल इज इक्वल टू क्या होगा, एसेट माइनस लायबिलिटी, ठीक है। Second number capital fund represent. अब जो कैपिटल फंड बोलते हैं, जिसको अपन आमतौर पे कैपिटल बोलते हैं ना, नॉर्मल केस में एनपीओ में क्या वर्ड आता है, कैपिटल फंड। तो कैपिटल फंड में क्या क्या आएगा, represent amount contributed by member, member जो पैसे लगाते हैं, मेंबर जो मेंबरशिप फीस देते हैं, है ना, जो कैपिटल नेचर की है, लेगेसीज आपको मालूम है क्या होता है, एंट्रेंस फीस, एक्यूमुलेटेड सरप्लस, और अगर डेफिसिट या लॉस है तो उसको क्या करना पड़ेगा, डिडक्ट करना पड़ेगा। और all assets and liabilities as on that date appear in the balance sheet. हमको जिस दिन की बैलेंस शीट बनानी है उस दिन की जो एसेट और लायबिलिटी है वो लिखना पड़ेगा। अगर आप ओपनिंग बैलेंस शीट बना रहे तो साल के शुरू में जो एसेट और लायबिलिटी उसको लिखना पड़ेगा, और क्लोजिंग बना रहे तो साल के आखिरी की जो एसेट लायबिलिटी वो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। ओके, चलिए अब हम आते हैं इंपॉर्टेंट, ये बेसिक मैंने कवर कर दिया, अब मैं आता हूं इंपॉर्टेंट चीजों के ऊपर, और सुनिएगा और समझिएगा और कुछ बातचीत करेंगे, उसका आंसर दीजिएगा बेटा, ठीक है। चलिए सबसे पहले नॉर्मली जो क्वेश्चंस होते हैं ना उसमें आपको आरपीए अकाउंट दिया रहेगा, उस आरपीए अकाउंट के बेस पर आपको बनाना पड़ेगा इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट और बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा। और आरपीए अकाउंट में के बेस पर हम इनकम एक्सपेंडिचर कैसे निकालते हैं इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले transfer of income to income expenditure account, सुनिएगा, आरपीए में रिसीट साइड में इनकम आएगी, नेचुरली इनकम आपको प्राप्त होती है। तो जब आरपीए अकाउंट में रिसीट साइड में जो इनकम है ना, उस इनकम को आप इनकम एक्सपेंडिचर में जब लिखते हो तो कुछ एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे। क्यों करने पड़ेंगे? क्योंकि आरपीए अकाउंट में तो जो भी पैसा मिला, चाहे पिछले साल को, इस साल का हो, अगले साल का हो, वो अपने को रिकॉर्ड करना पड़ेगा। लेकिन इनकम एक्सपेंडिचर में केवल करेंट ईयर की इनकम को रिकॉर्ड करते हैं, तो इसलिए हमको कुछ प्लस माइनस करने पड़ते हैं। तो आपके पास मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं और मैं कुछ पूछूंगा आपसे। चलिए बेटा समझिएगा, हमारा रूल क्या है, प्लस माइनस, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि बेटा हर क्वेश्चन में आपको इनकम के एडजस्टमेंट दिए रहेंगे, हर क्वेश्चन में आपको एक्सपेंडिचर के एडजस्टमेंट देने दे, आपको दिया रहेगा। तो मैं सारी उन सारे कॉन्सेप्ट को आपको क्लियर करना चाहता हूं ताकि हर क्वेश्चन आपको इजी लगे। चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले revenue receipt during the current year given in RPA account, मतलब आरपीए अकाउंट में जो दिए, दे, जैसे मान लीजिए सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं जो सबसे कॉमन है, जो हर क्वेश्चन में रहता है, आपको मालूम है बेटा। तो मान लीजिए, मान लीजिए ये मैं एग्जांपल ले रहा हूं, ये देखिए ये अपना जो आरपीए अकाउंट है, चलो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये मान लीजिए आरपीए अकाउंट है, ठीक है। अब आरपीए अकाउंट में दे दिया यहाँ पे सब्सक्रिप्शन एक लाख रुपए, कितना लिख दिया बेटा, एक लाख। तो जितना इस साल पैसा मिला वो यहाँ पे आरपीए अकाउंट में आ गया। लेकिन अब मेरे को ये देखना है कि वो जो एक लाख रुपए मिला उसमें मेरी करेंट ईयर की कितनी इनकम है, क्योंकि इनकम एक्सपेंडिचर में केवल करेंट ईयर की इनकम को दिखाया जाता है। तो इसलिए अब जरा समझना, मैं यहाँ पे लिख दिया मैंने एक लाख रुपए, ठीक है, ऐसी एग्जांपल समझा रहा हूं आपको। मैंने क्या लिख दिया, एक लाख रुपए। क्या लिखा है, revenue receipt during the current year given in RPA account. RPA account में एक लाख रुपए लिखा ना, ये मैंने लिख दिया। अब देखो जरा, अब यहाँ पे दो चीजों को प्लस करना पड़ सकता है, दो चीजों को माइनस करना पड़ सकता है। पहले एक बात सुनिएगा, एक लाख रुपए मेरे को मिल गया, पहले मैं प्लस की बात करता हूं, एक लाख रुपए मुझे मिल गया। मान लीजिए साल के आखिरी में मुझे पता चला कि दस हजार रुपए मुझे किसी मेंबर से पैसा मिलना चाहिए था, वो नहीं मिला। तो हमारा एक्रूअल सिस्टम क्या बोलता है कि इनकम बढ़ा दो, क्योंकि मुझे दस हजार रुपये इस साल का है, इस साल की इनकम है, लेकिन मुझे नहीं, मुझे मिला नहीं, तो इस साल के आखिरी में जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन होगा ना, at the end of the year जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है दस हजार रुपए अगर है, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, तो उसको प्लस करना पड़ेगा। क्योंकि आप सोचिएगा एक लाख रुपए मुझे मिल चुका है, दस हजार रुपए इस साल का है लेकिन मुझे मिला नहीं है, तो मेरी इस साल की इनकम एक्रूअल सिस्टम के हिसाब से कितनी होगी, एक लाख दस हजार रुपए। तो इसलिए ये देखो एड में क्या लिखा है, outstanding income at the end of the current year, साल के आखिरी में जो दस हजार रुपए है जो अपने को नहीं मिला उसको अपने को क्या करना पड़ेगा, प्लस। एक एक चीज को समझना, एक लाख रुपए मिल चुका है, दस हजार रुपए इस साल का है लेकिन मिला नहीं है, तो मेरी इनकम कितनी होगी बेटा, एक लाख दस हजार रुपए, इसलिए दस हजार को क्या करेंगे यहाँ पे प्लस, ठीक है।
अब इसको पकड़ लो बस आप, मतलब क्या होता है, दो, दो तरीके से बनता है बेटा। ये देखो आप, आपको मैं बता दूं और मैं पूरी चीजें बताऊंगा आपको कि क्या करना चाहिए, और आपसे भी पूछूंगा, पहले आप अपना लॉजिक देना, ठीक है। दो तरीके से ये निकलता है, एक तो प्लस माइनस करके और दूसरा अकाउंट बनाकर। ये देखिए मैंने क्या लिखा है, और तो मैं अकाउंट में बाद में आऊंगा, पहले एक बार स्टेटमेंट आपको समझा देता हूं, फिर हम लोग एक तर-, तरीका तय करने वाले हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया, प्लस कैसे करेंगे अब समझते जाओ। प्लस का उल्टा माइनस होगा, नेचुरली प्लस का उल्टा माइनस होगा। तो अब, अब इसी को एकदम सिंपल तरीके से समझ लो, साल के आखिरी की जो आउटस्टैंडिंग इनकम होगी, इनकम होगी ना, उसको अगर प्लस कर रहे हो तो साल के शुरुआत की जो आउटस्टैंडिंग इनकम होगी उसको माइनस करना पड़ेगा, उसको माइनस करना पड़ेगा। इसलिए देखो outstanding income at the beginning को क्या करना पड़ेगा, माइनस। इसका लॉजिक दे दूं आपको, देखो बेटा सिंपल है, मेरे को 1 लाख रुपए मिला है, मैं हर बार ना इसको बेस लूंगा ताकि आपका लॉजिक क्लियर हो। मुझे 1 लाख रुपए मिला है, लेकिन अगर मैं आपको बोलता हूं कि इस 1 लाख में से 5,000 रुपए तो लास्ट ईयर का था, 5,000 रुपए तो लास्ट ईयर का था, तो बताओ ना भैया मेरे को इस साल की करेंट ईयर की इनकम कितनी हो गई, 95,000। 1 लाख रुपए मुझे जो मिला है ना उसमें 5,000 रुपए मैं बोलता हूं कि पिछले साल का आउटस्टैंडिंग था, मतलब तो पिछले साल का मिला है, तो करेंट ईयर की इनकम कितनी है, 95,000। तो इसलिए 5,000 को क्या करना पड़ेगा, माइनस। तो इस लॉजिक के साथ जो साल के शुरू में, साल के शुरू में जो आउटस्टैंडिंग इनकम होगी उसको क्या करना पड़ेगा, माइनस। तो ये जो मैंने एग्जांपल लिया ना 5,000, इसको मैं क्या कर दूंगा बेटा यहाँ पे माइनस, ओके। और अब जरा सोचिएगा, ये आउटस्टैंडिंग इनकम खत्म, दो ही चीज होती है भाई, दो ही चीज होती है बेटा। कुछ ऐसे मेंबर होते हैं जो पैसा नहीं देते, चाहे पिछले साल नहीं दिया हो या इस साल के आखिरी में नहीं दिया हो, और कुछ ऐसे मेंबर होते हैं अति उत्साही जो एडवांस में पैसा देते हैं, जैसे आप लोग बेटा, आप लोग ने हमको एडवांस में पैसा दिया था, ठीक है, आप अति उत्साही लोग हैं। चलिए जोक्स अपार्ट, तो अब क्या होगा, जो ऐसी इनकम, ऐसी इनकम जो कई ऐसे मेंबर हैं जिन्होंने, जिन्होंने अगले साल का पैसा भी दे दिया, तो अब जरा सोचिएगा, है ना, मैं वापस से इस 1 लाख रुपए में आता हूं। अगर मैं आपको ये बोलता हूं कि मेरे को करेंट ईयर में 1 लाख रुपए मिला, मेरे को करेंट ईयर में 1 लाख रुपए मिला, लेकिन उस 1 लाख में से, उस 1 लाख रुपए में से 2,000 रुपए मुझे अगले साल का पैसा मिल गया इसी साल। 1 लाख रुपए मिला है, लेकिन आपको ये जानकारी मैं देता हूं कि इस 1 लाख में 2,000 रुपए तो मुझे अगले साल का मिल गया, इसी साल मिल गया, पर वो रिलेटिंग टू नेक्स्ट ईयर। तो मेरे को इनकम एक्सपेंडिचर में तो करेंट ईयर का दिखाना ना बेटा, तो करेंट ईयर का कितना बचा, 98,000। इसका मतलब क्या हुआ, 1 लाख में से 2,000 को मैंने क्या कर दिया, माइनस। इसका मतलब क्या हुआ, साल के आखिरी दिन at the end of the year जो एडवांस है उसको क्या करना पड़ेगा, माइनस। तो देखो advance income at the end of the current year, इस साल के आखिरी में जो दिख रहा है ना कि ये एडवांस है, तो वो एडवांस है मतलब क्या हुआ, वो अगले साल का पैसा इस साल मिल गया, इसलिए इसको क्या करना पड़ेगा, माइनस। ओके, तो नेचुरली उसका उल्टा कर लो, उसका उल्टा कर लो मतलब क्या हुआ, एडवांस इनकम अगर एट द एंड ना उसको माइनस करेंगे तो पिछले साल का जो एडवांस था उसको प्लस करना पड़ेगा। तो advance income at the beginning of the year को क्या करना पड़ेगा, प्लस। इसका लॉजिक सुन लो जरा मेरी बात ध्यान से। ये मतलब क्या हुआ, ये 1 लाख तो मेरे को इस साल मिला सब्सक्रिप्शन, लेकिन कुछ ऐसे मेंबर थे जिन्होंने पिछले साल पैसा दे दिया इस साल का। भाई मान लो ये अपना है बेटा ट्वेंट, नाइन, ये, ये ऐसा मान लीजिए 2019-20 में, 2019-20 में अपने को 1 लाख मिला और 2018-2019 में मान लीजिए 20,000 रुपये जो है ना वो अपने को मिल चुका था, मिल चुका था अपने को पिछले साल, लेकिन ये 20,000 रुपये 19-20 का है। तो पिछले साल जो एडवांस में दिख रहा था ना, मतलब इस साल का ओपनिंग में, तो वो तो मुझे इस साल ऐड करना पड़ेगा ना, क्योंकि मिल चुका था पिछले साल लेकिन इनकम इस साल की है। तो पिछले साल अपन ने लायबिलिटी में दिखाया होगा, पर इस साल मुझे इनकम में ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो मेरी इस साल की इनकम कितनी होगी, 1,20,000। एक बार सुन लो वापस से, लॉजिक सुन लो। 1 लाख रुपए, 1 लाख रुपए तो मुझे इस साल मिला है, 20,000 रुपए मेरी इनकम इस साल की, लेकिन मिल गया था पिछले साल, ठीक है, तो इस साल के आरपीए में नहीं दिख रहा होगा। तो इस साल की इनकम कितनी बेटा, 1,20,000 रुपए, 1 लाख करेंट ईयर में मिल गया और 20,000 रुपए पिछले साल मिल गया था, लेकिन है इस साल से रिलेटेड, तो इसलिए इसको प्लस करना पड़ेगा। तो इसलिए देखो क्या लिखा है, एडवांस इनकम जो है ना बिगिनिंग की, इसको हमने कर दिया प्लस। तो ये मैंने एग्जांपल ले लिया, यहाँ पे लिया था मैंने 20,000 रुपये प्लस होगा, और इधर मैंने जो भी एग्जाम्पल लिया होगा 2,000 रुपये, इसको करना पड़ेगा माइनस। तो ये जो प्लस माइनस करने के बाद ये जो अमाउंट आएगा ना, ये कहाँ दिखेगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ओके, अब इसी चीज को, इसी चीज को हम लोग बर-, आराम से अकाउंट बना के दिखा सकते हैं। देखो <clears throat> ये जैसे अगर मैं बात करता हूँ ना, ये आ गया बेटा 7,000 रुपये, ये 7,000 रुपये माइनस होगा, एक बार मैं आपको दिखा दूं, और ये 30,000 रुपये जो है ना ये हो जाएगा प्लस, ठीक है। तो ये जरा एड बैक कर दें, क्या होता है, 1 लाख में, अ, 30,000 प्लस हो रहा है और 7,000 माइनस हो रहा है, मतलब ये आ गया 1,23,000। ये जो 1,23,000 रुपये ना, ये कहाँ दिखेगा, ये दिखेगा अपना इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ये हो गया बेटा पहला सिस्टम, मतलब जिसमें हम लोग प्लस माइनस करने वाले हैं। तो एक बार ना दिमाग में इस चीज को समझिएगा, आरपीए अकाउंट में जो इनकम है उसको बेस ले लो, उसमें दो चीज प्लस करना है, पहला outstanding at the end, outstanding at the end, income outstanding at the end को प्लस करो तो एडवांस एट द बिगनिंग को प्लस करना पड़ेगा, एक का एंड है तो एक का बिगनिंग होगा, तो ये पहले प्लस को दिमाग में बैठा लो, outstanding income at the end और advance income at the beginning, इन दोनों को प्लस करेंगे तो इनका जो उल्टा होगा उसको माइनस कर दो। इनका उल्टा क्या हो गया, outstanding income at the beginning और एडवांस एट द एंड, तो ये दो को प्लस करेंगे, दो को माइनस करेंगे, ये जो प्लस माइनस करने के बाद अमाउंट आएगा ये आएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ओके, अब इसी को, इसी को दूसरा तरीका ये होता है बनाने का, आप इनकम अकाउंट बना लो बेटा। इनकम अकाउंट कैसे बनाओगे सुनना, आपको मालूम है कि बेटा इनकम की एंट्री क्या बनती है, जब इनकम मिलता है आपको तो एंट्री क्या बनाते हैं, cash account debit to income, ठीक है, ये एंट्री होती है। अब जब इनकम अकाउंट बना के, या ये एक, एक जगह और इंपॉर्टेंट है बेटा इसका, कभी-कभी क्वेश्चन में आपको आ सकता है कि सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाओ, तो उस केस में कैसे बनेगा समझिएगा बेटा। ये इनकम अकाउंट है, लेकिन इसमें अपन क्या करेंगे, जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है या जो सब्सक्रिप्शन इन एडवांस है, एक बात आपको मालूम है, जो एक मिनट आपको मैं यहां बता दूं, जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन होता है ना, ये अपने लिए एसेट है क्योंकि हमको किसी से पैसा लेना है, जबकि एडवांस सब्सक्रिप्शन जिसका मिल जाता है ना वो अपने लिए क्या है, लायबिलिटी। और एसेट का डेबिट बैलेंस होता है बेटा और लायबिलिटी का क्रेडिट बैलेंस होता है। तो इसका मतलब क्या होता है, जब आप एसेट अकाउंट बनाते हो ना तो उसमें ओपनिंग बैलेंस आप डेबिट साइड लिखते हो और क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट साइड लिखते हो, जबकि जब आप लायबिलिटी अकाउंट बनाते हो ना उसमें ओपनिंग बैलेंस आप क्रेडिट में लिखोगे और क्लोजिंग बैलेंस आप डेबिट में लिखोगे। ये आपको अच्छे से मालूम है बेटा। तो अब हम लोग यही करने वाले हैं, सुनिएगा, ये जो सब्सक्रिप्शन अकाउंट है तो उसमें ओपनिंग बैलेंस भी मैं लिखूंगा, हालांकि इनकम का ओपनिंग बैलेंस नहीं होता, लेकिन ओपनिंग बैलेंस लिखने का मतलब क्या हुआ समझना। देखिए, हाँ, जैसे मान लीजिए हमारा आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन था बिगिनिंग का, साल के शुरू का, बिगिनिंग का था मान लीजिए पांच हजार रुपए, ठीक है, तो ये तो आपका एसेट अकाउंट है। तो जितने भी आउटस्टैंडिंग, प्रीपेड, अक्रूड, अनअर्न होते हैं ना, उसकी करेंट ईयर में एक इनकम, एक एंट्री बनती है। तो वो एंट्री क्या बनेगी समझिएगा, यह आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन अकाउंट मैंने बनाया यहाँ पे, ठीक है, इसका ओपनिंग बैलेंस क्योंकि एसेट है ये पांच हजार रुपए, ये आ गया। अब जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है ना वो आपको करेंट ईयर में ट्रांसफर करना पड़ेगा सब्सक्रिप्शन अकाउंट में, ठीक है। तो उसकी जो हेलो हेलो, हाँ बेटा अभी ओके है क्या? थोड़ा सा कुछ इशू आ गया था नेट का, अभी ओके है क्या? चलिए हम स्टार्ट करते हैं।
चलो बेटा स्टार्ट किया जाए आगे। Is it okay? Is it okay? Chat start नहीं हुआ है। चलिए uh, आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> तो कुल मिला के क्या होगा, ये, ये जो एंट्री अपने पास किया ना, subscription account debit to outstanding subscription account, तो उसका इफेक्ट ये हुआ कि, अ, सब्सक्रिप्शन अकाउंट के डेबिट में आ गया और आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन के क्रेडिट में आ गया, तो इसका अकाउंट जीरो हो गया। अब इसी को हम ये अकाउंट के रूप में देख रहे हैं। ये देखिए सबसे पहले क्या आ गया, इनकम अकाउंट में to outstanding subscription opening balance. अब एक, ठीक है, चलो एक चीज और बताता हूं। ये एक्चुअल में आपको मालूम है ना, ये एक्चुअल में जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है ना वो एसेट है। एक और तरीका इजी रखने का, वो, वो तरीका क्या है बेटा, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन आपकी एसेट है और एसेट का डेबिट बैलेंस होता है ना, बस सिंपल। तो ये जो आपका सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाओगे ना उसके डेबिट में लिख देना, लेकिन ध्यान रखना to opening balance brought down मत लिखना, टू ओपनिंग बैलेंस मत लिखना। कई लोग ओपनिंग बैलेंस भी लिख देते हैं, हालांकि पूरी तरीके से गलत नहीं, लेकिन ज़्यादा बेहतर क्या है, आपको लिखना पड़ेगा टू आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन। क्योंकि ओपनिंग बैलेंस क्यों नहीं लिखना है, क्योंकि इनकम का कोई ओपनिंग बैलेंस होता नहीं है। तो जो, जो अगर आप पढ़े होंगे ना तो वो गलत है बेटा। उसका तरीका क्या होना, क्योंकि एंट्री बन रही है income account debit to outstanding subscription account. कई लोग क्या लिख देते हैं टू ओपनिंग बैलेंस, गलत है ना बेटा। टू ओपनिंग बैलेंस कैसे आ सकता है, क्या इनकम का ओपनिंग बैलेंस होता है क्या? नहीं होता। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। लेकिन दिमाग में लॉजिक क्या रहेगा कि ओपनिंग, जो ओपनिंग एसेट, जो ओपनिंग बैलेंस है ना, ये आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन आपकी एसेट है तो डेबिट में आएगा, और वैसी एडवांस सब्सक्रिप्शन जो ओपनिंग है वो लायबिलिटी है तो उसको कहां पर लिखेंगे, क्रेडिट साइड। तो दोनों के जो ओपनिंग बैलेंस है एक का डेबिट में आएगा एक का क्रेडिट में आएगा, ठीक है। अब अगला पॉइंट है, आपको जो करेंट ईयर में जो सब्सक्रिप्शन मिलेगा, करेंट ईयर में जो सब्सक्रिप्शन का पैसा मिला उसकी एंट्री क्या बनाते हो, cash account debit to subscription account, तो सब्सक्रिप्शन के क्रेडिट में आ जाएगा। ये देखो बाय बैंक अकाउंट, इसको भी एक बार भूल जाओ, ये क्या आ गया बाय बैंक अकाउंट। तो जितना आपको पैसा मिला सब्सक्रिप्शन का उसको आपको यहाँ पे रिकॉर्ड करना पड़ेगा। ये मतलब देखिए सबसे पहले मैंने ओपनिंग बैलेंस लिख दिया दोनों का, ओपनिंग बैलेंस लिख दिया मैंने, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन एसेट है तो डेबिट में और एडवांस है तो लायबिलिटी तो क्रेडिट में, ठीक है। फिर जो मुझे पैसा मिला, अगर आरपीए अकाउंट दिया तो आरपीए में दिख जाएगा कितना पैसा मिला, तो उसको मैंने सेकंड थर्ड नंबर, सॉरी ये दोनों को मैं बोलूंगा, ये फर्स्ट नंबर हो गया, ओके। सेकंड नंबर जो पैसा मुझे मिला आरपीए अकाउंट से वो मैं रिकॉर्ड कर दिया, cash account debit to subscription, तो सब्सक्रिप्शन के क्रेडिट में आ गया। और इसके बाद, इसके बाद ये थर्ड नंबर में मैं लिखूंगा दोनों के क्लोजिंग बैलेंस को। तो अगेन, अगेन मैं आपको सिंप्लीफाइड कर देता हूं इसको। एसेट का क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट में लिखते हैं ना अपन, तो ये देखो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन जो है ना, ये जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है ये एसेट है तो उसका क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पे लिख दो, और एडवांस सब्सक्रिप्शन लायबिलिटी है तो लायबिलिटी का क्लोजिंग बैलेंस किस साइड लिखते हैं, डेबिट में। <clears throat> तो ये आगे लायबिलिटी का, अ, ओके। लेकिन अगेन क्लोजिंग बैलेंस मत लिखना, आपको क्या लिखना पड़ेगा, बाय आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, और एक तरफ क्या आएगा, एक तरफ आएगा टू एडवांस सब्सक्रिप्शन। सूरज क्या बताऊं बेटा एक बार और आपको, देखो एकदम सिंपल है, इसका लॉजिक क्या है मालूम आपको, ये क्यों आया, क्योंकि साल के आखिरी में जो सब्सक्रिप्शन मुझे नहीं मिला तो उसकी एंट्री में क्या पास करूंगा, outstanding subscription account debit to subscription account, ये एंट्री पास होगा। भाई अपने को इनकम मिलना है किसी से, तो आपको मालूम है कि अगर मुझे किसी से इनकम लेना है तो उसको मैं डेबिट करूंगा, तो एंट्री क्या बनेगा, outstanding subscription account debit to subscription account at the end of the year, साल के आखिरी में ये एंट्री पास होगी, ठीक है। तो सब्सक्रिप्शन को मैंने क्रेडिट किया तो सब्सक्रिप्शन के क्रेडिट में रिकॉर्ड करेंगे, और सामने नाम क्या आ गया, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन का, ओके। और वैसी एडवांस सब्सक्रिप्शन जो है ना उसको हम यहां पर रिकॉर्ड करेंगे, और जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो ट्रांसफर हो जाएगा इनकम एक्सपेंडिचर के अकाउंट में, और जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो ट्रांसफर हो जाएगा इनकम एक्सपेंडिचर के अकाउंट में, ओके। तो एक बार देखिए बेटा, मैं आपको एकदम सिंप्लीफाइड वे में वापस से एक बार बताना चाहता हूं। देखो आप अकाउंट बनाने बोले ना तो क्या बनाना, सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाओगे आप। एक ही बात दिमाग में रखना है कि ओपनिंग बैलेंस क्लोजिंग बैलेंस दोनों इसमें आने वाला है। तो सबसे पहले टू, टू एसेट का ओपनिंग बैलेंस डेबिट में आता है ना, तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन साल के शुरू में जो होगा ओपनिंग बैलेंस वो यहां पर आएगा, और जो एडवांस सब्सक्रिप्शन मिला है अपने को वो अपनी लायबिलिटी होती है बेटा, तो लायबिलिटी का ओपनिंग बैलेंस हमेशा किस साइड आता है, क्रेडिट साइड, तो ये हमने क्रेडिट में लिख दिया। अब आपको मालूम है ओपनिंग बैलेंस जो है ना उसका उल्टा क्लोजिंग बैलेंस होता है, तो इस साइड आ जाएगा टू एडवांस सब्सक्रिप्शन, ठीक है, ये कब का, साल के आखिरी वाला, और ये वाला यहां पर आ जाएगा बाय आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, ये कब का, एट द एंड का, ये यहां पर आ गया। और करंट ईयर में जो सब्सक्रिप्शन मिला उसकी एंट्री क्या बनाओगे, cash account debit to subscription, तो यहां पर आ गया बाय कैश जो करंट ईयर में मिला, और जो बैलेंसिंग फिगर होगा ना ये ट्रांसफर हो जाएगा बेटा इनकम एक्सपेंडिचर के अकाउंट में। तो अब देखिए, अ, ये जो मैंने बनाया ना इसी को, ये जो ऊपर में अपन ने फिगर लिया था ना इसको मैं अकाउंट बना के प्रेजेंट करता हूं आपको। ये देखिए यही चीज को मैं अगर अकाउंट बना के दिखाऊं तो क्या क्या आएगा, देखो फटाफट देखो।
Outstanding income at the beginning कितना दिया बेटा, पाँच हजार, ये क्या लिखा है, पाँच हजार रुपए। ओके, आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग का है पाँच हजार रुपए, तो ये मैंने लिख दिया यहाँ पे पाँच हजार रुपए ओपनिंग का। हाँ, इसके बाद एडवांस और, अ, बिगिनिंग का एडवांस इनकम आपको दिया बीस हजार रुपये, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया बेटा बीस हजार रुपये, ठीक है। हाँ, और क्या क्या है देखो आप, advance income at the end है दो हजार रुपये, ये advance income at the end ये दो हजार रुपये यहाँ पे लिख दिया। इसके बाद ये दस हज़ार रुपये जो दिया ना advance income at the end of the year, तो ये at the end of the year दस हज़ार रुपये यहाँ पे लिख दिया अपने। और इस साल मिला कितना अपने को, एक लाख रुपए मैंने लिखा था, ये मैंने लिख दिया एक लाख रुपए यहाँ पे लिख दिया। तो जो प्लस माइनस करें ना आप, देखो ये देखो बेटा, ये एक लाख है, उसमें अपने आप बीस हज़ार और बीस हज़ार और दस हज़ार रुपये प्लस हो गए, और पाँच हज़ार और दो हज़ार रिवर्स साइड है मतलब माइनस हो गए। और जो बैलेंसिंग फिगर है वो बैलेंसिंग फिगर इनकम एक्सपेंडिचर में कितना आ जाएगा, एक लाख तेईस हजार रुपए। अब ये दो तरीके से मैंने आपको बता दिया, एक प्लस माइनस करके और एक, एक अकाउंट बना के। अब मेरा क्वेश्चन आपसे, आंसर दीजिएगा कि आपने दोनों तरीका पढ़ लिया, एग्जाम में अगर अकाउंट बनाने बोला ना कि सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाओ, तब तो कोई ऑप्शन नहीं, आपको ये बनाना ही पड़ेगा। लेकिन बहुत क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जिसमें अकाउंट बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन आपको RPA income expenditure balance sheet बनाने अगर बोलेगा तो वर्किंग नोट आपको करना पड़ेगा। जब वर्किंग नोट की बात आएगी तो दोनों ऑप्शन में आप ये प्लस माइनस भी कर सकते हो, अकाउंट बना सकते हो। तो आपको इजी क्या लगा, आपको इजी क्या लगा, स्टेटमेंट बना के बनाना इजी लगा या अकाउंट बना के, ये बताइए मेरे को। अकाउंट वाला इजी है, ओके, अकाउंट दोनों इजी है। एक बार मेरे को कमेंट बताइए, statement, okay, statement both, statement, statement both, account वाला इजी है, okay, plus minus both, statement, statement, okay. अब मेरी बात ध्यान से सुनना बेटा, अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा कि मेरा ये मानना है अगर अकाउंट बनाने के बारे में नहीं बोलेगा ना तो स्टेटमेंट जिनको इजी लग रहा है ना आप उसी में जाइए। उसका रीजन क्या है थोड़ा सा बता देता हूं आपको, थोड़ा सा देखो बेटा अजय, थोड़ा कंफ्यूजन जो आपको लग रहा है ना, एक बार आप दिमाग में बैठा लोगे ना तो ईजी है। फायदा मैं बता देता हूं आपको क्या है, अकाउंट बनाने में बेटा टाइम ज्यादा लगेगा और वो स्टेटमेंट बनाना है ना तो बहुत तेजी से बना पाओगे आप। और कई बार क्या होता है, ये चार चीजें नहीं दी रहेगी भाई, चार चीजें मतलब क्या हुआ, ओपनिंग, ओपनिंग बैलेंस, आउटस्टैंडिंग का, एडवांस का, क्लोजिंग बैलेंस दोनों का, इतना सारा चीजें कई बार नहीं दिया रहता, कई बार दोनों चीजें नहीं दी रहती, इतनी सारी चीजें आपको एक या दो चीजें है तो प्लस माइनस करने से बहुत ईजी हो जाएगा। तो हालांकि मैंने आपके ऊपर डाल दिया बेटा, लेकिन अगर, अगर आप स्टेटमेंट को कंफर्टेबल करोगे ना तो टाइम बचेगा। मैं चाहता हूं एग्जाम में टाइम बचे, ठीक है। आना दोनों चाहिए, ठीक है, लेकिन दोनों आना ही चाहिए पक्का, अकाउंट बनाना आना ही चाहिए आपको, क्योंकि एग्जाम में पूछ सकता है। लेकिन अगर इजी मैं बोलूंगा ना कि तेजी से वर्किंग किसमें होगा, तो मेरा आंसर होगा बेटा अकाउंट, ये स्टेटमेंट बना के, तो इसको प्रेफर कीजिएगा, ज्यादा बेटर है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो कोई भी इनकम हो, कोई भी इनकम हो, हर इनकम का ये, जैसे सब्सक्रिप्शन तो एक सबसे टफ लगता है ना बेटा, ये हमने अकाउंट सीख लिया, बाकी कोई भी इनकम हो आप ये दो तरीके से बना सकते हैं इसको। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। आज फिर प्रैक्टिस कर लेना अजय बेटा, बिल्कुल मतलब उसको इजी बना के छोड़ना है आपको। आपका अजय बेटा आपका होमवर्क है कि स्टेटमेंट को इजी बना के छोड़ देना। अरे कुछ नहीं है, चार में एक ही चीज याद कर लो कि साल के आखिरी का आउटस्टैंडिंग इनकम होगा ना, उसको प्लस करना पड़ेगा, अपने आप बाकी बनता है। अरे एक बार सुन लो वापस से, साल के आखिरी का आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, आउटस्टैंडिंग इनकम है ना, उसको अगर आप प्लस करोगे तो साल के शुरू की आउटस्टैंडिंग इनकम को माइनस करना पड़ेगा, एंड का उल्टा ओपनिंग होगा, और जो एडवांस है उसका जस्ट उल्टा होता है, मतलब एडवांस ओपनिंग को प्लस करना है, एडवांस क्लोजिंग को माइनस करना है। बहुत ही सिंपल है, एक चीज बस याद करोगे ना, बाकी तीन चीज अपने आप लॉजिकल वे में आपको बन जाएगा। पेंसिल यूज कर सकते नहीं कर सकते बेटा, पेंसिल एग्जाम में यूज नहीं करना है। ब्लैक बॉल पॉइंट इंक, जो ब्लैक बॉल पॉइंट होता है ना बेटा, उसी को यूज करना है, पेंसिल का यूज नहीं करना है आपको, ध्यान रखना। हाँ फॉर्मेट आप भले बना सकते हैं, चलेगा, फॉर्मेट में कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं एक्सपेंस का। हाँ जी, इनकम मतलब आरपी अकाउंट में जो पेमेंट होता है वो एक्सपेंस पेमेंट साइड दिखेगा। अब उसमें से करेंट ईयर का जो एक्सपेंस है वो आपको इनकम एक्सपेंडिचर में ट्रांसफर करना पड़ता है, तो उसका भी सेम तरीका है। देखो revenue payment during the current year, ठीक है, आरपीए में दिया रहेगा, जो पेमेंट आपने किया उसको आप रिकॉर्ड कर देंगे। फिर वही वाला काम करना है जो आपने इनकम में रिकॉर्ड किया ना। देखो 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 देखो, आपने दो चीज को ऐड किया था, outstanding expense at the end को ऐड किया था ना, इनकम में भी ऐड किया था। ये देखिए, ये देखो बेटा, जो जो आपने इनकम में ऐड किया था ना, outstanding income at the end को आपने ऐड किया था, यहाँ पे अपन outstanding expense at the end को ऐड कर रहे हैं, एडवांस इनकम बिगनिंग को आपने ऐड किया था, तो prepaid expense at the beginning को हम कर रहे हैं ऐड। कितना सिंपल हो गया बेटा, इनकम और एक्सपेंस का सेम चीज है, सेम फॉर्मेट है, सेम फॉर्मेट है। लॉजिक एक बार दे दूं आपको, लॉजिक एक बार फटाफट दे दूं भाई। मान लो, मान लो मैं सैलरी अकाउंट की बात कर रहा हूं, करेंट ईयर में सैलरी का पेमेंट कर दिया मैंने एक लाख रुपए, ये तो मैंने पे कर दिया। अब मेरे को साल के आखिरी में पता चल रहा है कि पांच हजार रुपए की सैलरी आउटस्टैंडिंग है, मतलब मैंने पे नहीं किया, तो मेरी करेंट ईयर की सैलरी कितनी हो गई, एक लाख पांच हजार। तो इसलिए साल के आखिरी में जो आउटस्टैंडिंग होगा ना, इसको मेरे को क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, सेम लॉजिक है। और ये क्या लिखा देखो, prepaid expense at the beginning को प्लस करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा?
सैलरी मेरी इस साल की है लेकिन पेमेंट पिछले साल हो गया था, तो आप समझिए 1 लाख तो मैंने सैलरी का पेमेंट इस साल कर दिया, लेकिन मान लीजिए 10,000 रुपए का सैलरी का पेमेंट मैंने पिछले साल कर दिया था, लेकिन वो पिछले साल मेरा प्रीपेड दिख रहा था, तो वो एक्सपेंस मेरा इस साल का है, तो इस साल का एक्सपेंस एक्चुअल में कितना होगा, 1 लाख प्लस 10,000। तो इसलिए prepaid expense at the beginning को क्या करना पड़ेगा, प्लस। अरे दो चीज को याद कर लो ना बेटा, ज्यादा थोड़ी याद करना है, ये दो चीज को याद कर दो, उसका उल्टा, उसका उल्टा माइनस हो जाएगा, सीधी सी बात है। देखो outstanding expense at the end को अपन ने प्लस किया ना, तो outstanding expense at the beginning को क्या करेंगे, माइनस। और prepaid expense at the beginning को अपन ने प्लस किया ना, तो prepaid expense at the end को क्या करना पड़ेगा, माइनस, माइनस। सुनो ना, ये ना एकदम दिमाग में बैठा लो बेटा, ये दिमाग में एकदम बैठा लो, दो चीज को याद कर लो या एक चीज भी याद करोगे तो भी उसको प्लस माइनस करके आप इजीली समझ सकते हो, ठीक है। और वही बेटा एक्सपेंस अकाउंट का सेम फॉर्मेट है। देखो अब आपको मालूम है प्रीपेड एक्सपेंस एसेट होती है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस लायबिलिटी होती है। तो अकाउंट बनाने का भी एग्जाम में आ गया तो क्या ध्यान रखना है, तो जो भी एक्सपेंस अकाउंट है ना उतना फंडा लगाना पड़ेगा। हाँ बेटा इतना तो लगाना ही पड़ेगा, एकदम सिंपल है, उल्टा फंडा नहीं बोल सकते अपन। हाँ मतलब, अ, जो प्लस हो रहा है उसका उल्टा करेंगे तो माइनस होगा नेचुरली। तो देखिए एक्सपेंस अकाउंट की बात करते हैं तो इसमें भी जैसे इनकम का ओपनिंग बैलेंस लिखना है, ओपनिंग होता है क्लोजिंग होता है, वैसे इसमें भी आएगा। प्रीपेड एक्सपेंस एसेट होता है ना बेटा, आपको मालूम है, तो डेबिट में आएगा। ये देखो प्रीपेड एक्सपेंस एसेट है, ओपनिंग डेबिट में आएगा, तो प्रीपेड एक्सपेंस जो क्लोजिंग होगा वो कहां पर आएगा, क्रेडिट में, ठीक है। और आउटस्टैंडिंग जो होती है वो लायबिलिटी है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस जो ओपनिंग बैलेंस है वो आपको लायबिलिटी में डेबिट में लिखना, क्रेडिट में लिखना पड़ेगा। तो उसका जो क्लोजिंग बैलेंस है नेचुरली आप कहां पर लिखोगे, डेबिट में। सेम फंडा है, सेम फंडा, ठीक है। और जब आप सैलरी का पेमेंट करते हो करंट ईयर में तो एंट्री क्या बनाते हो, salary account debit to cash, तो इसके डेबिट में आ गया टू कैश, ठीक है। ये, ये एक बार भूल जाना, टू कैश आ गया। मैं अभी ये मान रहा हूं कि आरपीए दिया है, इनकम एक्सपेंडिचर का हमको निकालना है कि करंट ईयर का एक्सपेंस क्या है, तो टू कैश आ गया, ये आरपीए से आ गया, ओके। ये कहां से आ गया बेटा, आरपीए से। और जो बैलेंसिंग फिगर बचा वो क्या आ जाएगा, इनकम एक्सपेंडिचर, मतलब करंट ईयर का एक्सपेंस, ओके। तो पहले मेरे को ये जो दो पॉइंट है ना बेटा, हर क्वेश्चन में मिलेंगे, हर क्वेश्चन में कुछ इनकम और एक्सपेंस मिलेंगे, तो ये हाईएस्ट है। इस फॉर्मेट को दिमाग में बैठा लिया ना तो इनकम एक्सपेंस जो आरपीएस इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में कोई भी इनकम और कोई भी एक्सपेंस ट्रांसफर करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। पहले फटाफट थम्स अप करो बेटा, अगर आपको ये दोनों चीजें क्लियर हो गई है तो फटाफट, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं।
याशिका ओके है, सृष्टि ओके है। अब मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन में आने वाला हूं। Pratham, Aman, ए Suraj okay, Komal, Shivam, Preeti, Archi okay, excellent, very good. चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। पहले मैं उन चीजों को ले रहा हूं जो हर क्वेश्चन में आने वाले हैं, हर क्वेश्चन में कहीं पीछा नहीं छोड़ने वाला है बेटा आपका, है ना। ये जो क्वेश्चन है ना, ये पूरा पूंछ की तरह पीछे चलते हैं, हर क्वेश्चन के पीछे पीछे लगेंगे बेटा। चलो हाँ जी, come on come on come on, yes. अब, अब हम बात करते हैं मैक्सिमम क्वेश्चन में कुछ कंज्यूमेबल आइटम के बारे में बात होती है। कंज्यूमेबल आइटम की, कंज्यूमेबल आइटम, आइटम का मतलब क्या हुआ, जो एनपीओ होते हैं ना, जैसे कि चैरिटेबल ट्रस्ट हो गए या जो क्लब्स वगैरह होते हैं जिनका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना नहीं होता, हॉस्पिटल या स्कूल्स वगैरह होते हैं जो फ्री में काम करते हैं गरीबों के लिए, है ना। तो, आ, उनके यहाँ पे कुछ ऐसे आइटम्स होते हैं जो परचेस करते हैं, बल्क में परचेस कर लेते हैं और साल उप-, मतलब उनका स्टॉक भी रहता है, ओपनिंग स्टॉक भी होता है, क्लोजिंग स्टॉक भी होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने एक एग्जांपल ले लिया मेडिसिन। तो हम ये बात करें कि जो मेडिसिन हमने जो परचेस किया, हमने जो मेडिसिन परचेस किया वो अपना एक्सपेंस थोड़ी होता है भाई। अपना एक्सपेंस क्या होता है, जो हमने कंज्यूम किया। सीधी सी बात है, मैंने इस साल 1 लाख की मेडिसिन परचेस कर लिया मान लो, पर साल के आखिरी में 60,000 का तो स्टॉक पड़ा हुआ है, 60,000 का तो क्या हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक पड़ा हुआ है मेडिसिन का। तो इस साल यूज कितना हुआ, 40,000 रुपए। तो जो यूज करेंगे वही तो मेरा एक्सपेंस है। साल के आखिरी में जो बच गया वो तो मेरी एसेट है, वो तो मेरा क्लोजिंग स्टॉक है। तो अब हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं कि जितने भी कंज्यूमेबल आइटम होते हैं ना, उसके बारे में क्या होता है। तो पहले ये दिमाग में रखना, जो कंज्यूमेबल आइटम आपने करंट ईयर में कंज्यूम किया है वो आपके इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में आता है। तो वो क्वेश्चन में आपको निकालना पड़ेगा। आरपीए दिया रहा है आपको, तो अब कैसे निकालें समझिएगा। जैसे मेडिसिन की बात करते हैं तो मेडिसिन अकाउंट बना लो आप, सिंपल, या स्टेटमेंट भी बना सकते हैं, आपकी जो इच्छा। अगर मैं स्टेटमेंट की बात करता हूं तो क्या होता है, कोई भी चीज कंज्यूम कैसे निकलती है, कंज्यूम का फॉर्मूला बता पाएंगे क्या? कोई भी चीज कंज्यूम कैसे निकलती है बताओ बेटा, फॉर्मूला बताइए मेरे को कंजम्पशन का। कंज्यूम कैसे निकलता है मेरा सवाल है, फॉर्मूला क्या होगा बताइए मेरे को। कितने लोग को याद है देखते हैं जरा, और कौन देता है सबसे पहले आंसर। जीत ने बोला opening plus purchase minus closing, Pratham ने बोला opening plus purchase minus closing. Excellent excellent बेटा, सबको याद है, वेरी गुड। कंज्यूम का मतलब क्या हुआ, ओपनिंग स्टॉक साल के शुरू में जो था प्लस हमने जो परचेस किया माइनस जो साल के आखिरी में बच गया, तो वो क्या हो जाता है बेटा, कंज्यूम, सिंपल, ठीक है। अब इसी को आप ऐसा भी निकाल सकते हो स्टेटमेंट के फॉर्म में, या आप चाहे तो अकाउंट बना के निकालो। ये देखो इसी को मैं अकाउंट बना रहा हूं। ये बैलेंस ब्रॉट डाउन का मतलब क्या हुआ, ओपनिंग बैलेंस ये आ गया, प्लस जो परचेस है उसको हमने प्लस कर दिया, और बैलेंस सीडी मतलब क्लोजिंग बैलेंस, तो जो क्लोजिंग बैलेंस है उसको मैं रिवर्स साइड लिख रहा हूँ, मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, उसको मैं माइनस कर रहा हूँ, तो जो बैलेंसिंग फिगर बचेगा वो क्या हो गया, ये आ गया बेटा कंज्यूम्ड, और जो कंज्यूम होगा वो कहाँ ट्रांसफर होगा, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। तो यहां पर भी मैंने आपको ऑप्शन दे दिया, अगर एग्जाम में कोई कंज्यूमेबल का अकाउंट बनाने बोले तो आप इस फॉर्मेट पे चले आना, जो ओपनिंग बैलेंस होगा उसको डेबिट पे लिखना, परचेस जो करते हैं, क्योंकि परचेस की एंट्री क्या करोगे, अगर आप मेडिसिन परचेस करोगे तो एंट्री क्या बनाओगे, medicine account debit to cash. अगर आप कैश में परचेस करोगे, आप उधारी में खरीद खरीदोगे तो एंट्री क्या बनाओगे, medicine account debit to creditor. तो इसलिए कैश और क्रेडिटर वॉट एवर वो डेबिट में आएगा और क्लोजिंग इधर लिख देना, तो और नहीं तो आप स्टेटमेंट बना सकते हो तो भी चलेगा। अब इस क्वेश्चन में मैक्सिमम में प्रॉब्लम क्या होगी, अपने को कंज्यूम निकालना है ना, तो अपने को तीन चीज पता रहनी चाहिए, ओपनिंग, परचेस और क्लोजिंग। लेकिन तो नेचुरली बैलेंसिंग फिगर जो है ना ये अपने आप निकल जाएगा, लेकिन इन क्वेश्चन में क्या रहता है, इन क्वेश्चन में बेटा ये परचेस जो है ना ये भी नहीं दिया रहता, तो जो परचेस नहीं दिया रहता, और नॉर्मली कैश परचेस नहीं मानते, अपन मानते कि उधारी में परचेस किया, तो आपको हर क्वेश्चन में क्या दिया रहेगा, क्रेडिटर के बारे में कुछ जानकारी दिया रहेगा। तो जब परचेस मिसिंग रहती है ना तो उस केस में अपने को परचेस निकालने के लिए बनाना पड़ता है क्रेडिटर अकाउंट, मतलब ये दोनों साथ साथ चलते हैं। हर क्वेश्चन में अगर आपने, आपको ध्यान भी होगा, हर क्वेश्चन में दोनों अकाउंट साथ साथ में बनेंगे, और क्रेडिटर का तो हमेशा अकाउंट ही बनेगा बेटा, स्टेटमेंट मत बनाना, अकाउंट बनाना इजी पड़ेगा, क्योंकि क्रेडिटर आपको मालूम है लायबिलिटी अकाउंट है, तो ओपनिंग बैलेंस जो है वो डेबिट में आएगा, तो क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट में आएगा, पक्की बात है। फिर क्या होगा, आ, हमको परचेस निकालना पड़ता है इसमें ना, क्योंकि ये जो बैलेंसिंग फिगर है ना वो परचेस निकलता है, और वो परचेस को हम बनाते हैं, हम ट्रांसफर करते हैं कंज्यूमेबल अकाउंट में, तो अमाउंट जो फाइनल आता है ना ये अपन ट्रांसफर करते हैं इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। तो नेचुरली आपको पहले क्रेडिटर अकाउंट बनाना पड़ेगा, तो क्रेडिटर अकाउंट में ओपनिंग बैलेंस आपको दिया रहेगा, क्लोजिंग बैलेंस दिया रहेगा, वो लिख देना। और हाँ, सबसे खास बात आप देख सकते हैं बेटा, ये बैलेंस ब्रॉट डाउन होता है, ओपनिंग बैलेंस, ये दोनों साइड लिखा है, क्यों लिखा है मालूम आपको, बताइए मेरे को। ये क्रेडिटर का अकाउंट, ये है क्रेडिटर का अकाउंट, आपको मालूम है वैसे तो क्रेडिटर होती है अपनी लायबिलिटी, तो लायबिलिटी का तो ओपनिंग बैलेंस कहां पर आना चाहिए, क्रेडिट में, लेकिन डेबिट में भी आ सकता है, ओपनिंग बैलेंस डेबिट में भी आ सकता है। क्यों आ सकता है बताएंगे मेरे को, क्यों आ सकता है डेबिट में, क्रेडिटर का डेबिट बैलेंस क्यों हो सकता है बताइए। ओवरड्राफ्ट नो, अरे बेटा ओडी क्रेडिटर में काम नहीं आता। Advance to supplier Srishti, very good बेटा, very good, advance to supplier, advance payment Yashika बिल्कुल सही है बेटा।
कई बार क्या होता है क्रेडिटर को हमने एडवांस दे दिया, होता है बेटा, कई बड़े बड़े जो सप्लायर है ना वो क्या बोलते हैं, पहले पैसा दे फिर माल देंगे, ऐसा भी होता है। तो हमने अपने कुछ क्रेडिटर को एडवांस में दे के रखा है, कुछ से उधारी में खरीद के रखा है, बहुत सारे क्रेडिटर हो सकते हैं। तो इसलिए अगर किसी क्रेडिटर को हमने एडवांस दे के रखा था पिछले साल तो वो अपनी एसेट है, तो इसलिए उसका ओपनिंग बैलेंस किस साइड आएगा, डेबिट साइड, ठीक है। तो दिमाग, ये अकाउंट का फॉर्मेट बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, चुन चुन के फॉर्मेट बना के लाया हूं आपके लिए, इजी करना है मेरे को आपके लिए, एनपीओ इजी करना है बेटा, ओके। तो ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन ने दे दिया ना कि अभी सबका प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको मिलने वाला है, तो पहले दिमाग में बैठा लो। तो एडवांस टू सप्लायर अगर है ना ओपनिंग बैलेंस, तो डेबिट में आएगा क्योंकि आपकी एसेट है और एसेट का डेबिट बैलेंस होता है ओपनिंग बैलेंस, ओके। तो अब वैसे ही क्या होगा, ये देखिए जो साल के आखिरी में जो एडवांस क्रेडिटर है ना वो नेचुरली रिवर्स साइड लिखोगे आप, और साल के आखिरी का जो क्रेडिटर है, साल के आखिरी के जो क्रेडिटर हैं वो नेचुरली आपकी साइड लिखोगे, ये, ये ओपनिंग बैलेंस आ गया, ओके। ये लाइबिलिटी जो है वो आप डेबिट साइड लिखोगे तो मालूम है आपको। चलिए इसको मैं हटाता हूँ यहाँ पे। तो ओपनिंग बैलेंस दोनों साइड आ सकता है, ध्यान रखिएगा। हाँ, अब क्वेश्चन में आरपीए अकाउंट दिया रहता है नॉर्मली, अपन अभी आरपीए के बारे में बात करें तो क्रेडिटर को जो आपने पेमेंट किया ना उसकी एंट्री क्या बनाई होगी, creditor account debit to cash, तो क्रेडिटर के डेबिट में आ गया टू कैश, और जो बैलेंसिंग फिगर बचा ना वो आ जाएगा बेटा परचेस, और ये नेचुरली परचेस कौन सा होगा, क्रेडिट परचेस। तो हम ये एज्यूम करते हैं कि हमने क्रेडिट में परचेस किया होगा, ओके। तो ये जो क्रेडिट परचेस है ना, ये जो आएगा वो यहां से यहां पे ट्रांसफर होगा, फिर जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो अपना निकलेगा कंज्यूमेबल, ओके। तो एक बार मैं समअप कर दूं बेटा, कई ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसमें आपको कंज्यूमेबल आइटम दिए रहेंगे, चाहे वो प्रिंटिंग स्टेशनरी हो, चाहे फिर वो मेडिसिन हो, या और भी कोई भी टाइप के कंज्यूमेबल आइटम्स हो, जैसे फूड स्टफ हो गए, अ, अ, जैसे कोई, अ, फूड स्टफ हो गए या ड्रिंक्स वगैरह हो गए, तो ये सब का आपको दिया रह सकता है। तो आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, पहले क्रेडिटर अकाउंट बनाना, क्रेडिटर अकाउंट बना के आपको परचेस निकल जाएगा, उस परचेस को जब आप उस अकाउंट में डालोगे ना, जैसे मेडिसिन अकाउंट फॉर एग्जांपल, तो उसका जो फिर मेडिसिन अकाउंट का जो जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो निकलेगा कंजम्पशन, और वो ट्रांसफर होगा इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में, ठीक है। चलिए, और अब ये आखिरी पॉइंट ले रहा हूं मैं जो बहुत कॉमन है, और इसके बाद मैं स्टार्ट करने वाला हूं क्वेश्चन प्रैक्टिकल, जो आपने सीखा ना उसको हम यहां पे अप्लाई करने वाले हैं। सूरज ने इफ डेबिट साइड में बैलेंसिंग फिगर आया तो क्या होगा? आ, किसकी बात करें बेटा आप? कंज्यूमेबल आइटम में नहीं बेटा, पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल नहीं है। कंज्यूम का मतलब ही क्या हो गया, कंज्यूम का मतलब है कि हमने कितना यूज किया, तो नेचुरली वो, अ, डेबिट का टोटल ज्यादा आएगा, तो जो बैलेंसिंग फिगर हो क्रेडिट में ही आएगा, कंज्यूमेबल निकलेगा।
ये संभव नहीं है जो आप बोल रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते बेटा, फिक्स एसेट अकाउंट। कई क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे आपको जिसमें एसेट के बारे में जानकारी दिया रहेगा कि ओपनिंग बैलेंस है, क्लोजिंग बैलेंस है, हमने परचेस किया, और, और डेप्रिसिएशन बैलेंसिंग फिगर निकलता है कई क्वेश्चन में। तो क्रेडिटर का अकाउंट डेबिट साइड में बैलेंसिंग फिगर हुआ तो कोई बात नहीं बेटा, आप भाई यही तो मैंने बताया ना आपको, क्रेडिटर का बैलेंसिंग दो चीज नहीं हो सकता बेटा, नहीं नहीं जो आप बोले ना वो, वो संभव नहीं है, क्योंकि आपको जो भी क्वेश्चन दिया रहेगा ना उसमें परचेस निकालना पड़ेगा क्रेडिटर में, और परचेस कैसे निकलेगा, डेबिट का टोटल ज्यादा होगा तो जो डिफरेंस है वो परचेस आएगा, तो ये क्रेडिटर अकाउंट में संभव नहीं है बेटा सूरज। चलिए फिक्स एसेट अकाउंट समझिएगा। फिक्स एसेट अकाउंट तो आप डेप्रिसिएशन के में पढ़ चुके हैं तो मुझे कोई ज्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है। ओपनिंग बैलेंस डेबिट में आएगा, क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट में आएगा। आपने करंट ईयर में जो एसेट परचेस की तो एंट्री बनाई होगी fix asset account debit to cash, तो ये डेबिट में आएगा नेचुरली। ये कहाँ से मिलेगा, आरपी अकाउंट से मिलेगा आपको, ठीक है जी। और अब जरा बात ध्यान से सुनना, क्रेडिट में दो चीज बच जाती है, एक डेप्रिसिएशन और एक एसेट सोल्ड। कई ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसमें दिया रहेगा कि एसेट बेचा, तो मेरी बात ध्यान से सुनना बेटा, अगर एसेट परचेस करें तो डेबिट में आएगा, तो एसेट आप बेच रहे हैं तो पक्का एसेट कम होगी तो क्रेडिट में ही आएगा, लेकिन कौन से वैल्यू से आएगा बेटा, बुक वैल्यू से। आपको जो एसेट अकाउंट में जो एसेट आपने बेची है ना भाई, मान लीजिए, मान लीजिए आप एक एसेट है, एक एसेट है, क्वेश्चन में दिया है कि उसकी बुक वैल्यू है दस हजार रुपये और उसको हमने बेचा है बारह हजार रुपये में, तो अपना जो एसेट अकाउंट है ना उसमें दस हजार रुपये आएगा, क्योंकि एसेट अकाउंट अपना बुक वैल्यू में बनता है, तो जितने की बुक वैल्यू की एसेट गई है उतनी अपनी बुक से कम होती है, ठीक है। तो ये बुक वैल्यू आएगी, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर कोई क्वेश्चन में एसेट बेचने के बारे में बात किया तो ये देखना है कि एसेट की बुक वैल्यू क्या है, उसको क्रेडिट में लिख देना, और जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो आ जाएगा आपका डेप्रीशिएशन, क्योंकि एसेट अकाउंट का डेबिट साइड का टोटल ज्यादा है तो balancing figure will be depreciation, और वो कहां पर आएगा, मतलब ये जो डेप्रिसिएशन है ना वो कहां पर आ जाएगा, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। तो ये कुछ मिसिंग फिगर होते हैं बेटा जिसको हमको ध्यान रखना पड़ता है, और इसी को ध्यान में रखते हुए अपन लोग ये अकाउंटिंग इसकी करते हैं, ठीक है। तो ये मोस्ट कॉमन अकाउंट्स हैं जो हर क्वेश्चन में आपको काम आने वाला है। तो अब आपके पास कॉपी, किताब, पेन, पेन, पेंसिल मत रखो चलेगा, कैलकुलेटर या आप रखे होंगे मैं उम्मीद करता हूं, क्योंकि अब मैं आपके सामने देने वाला हूं बेटा एक क्वेश्चन। चलिए जितने भी कॉन्सेप्ट मैंने बताया ना उन सब का प्रैक्टिकल अपन अभी डिस्कस करने वाले हैं। ये लीजिए बेटा, ये रहा क्वेश्चन आपके सामने।
हाँ जी, एक बार फटाफट मैं बताता हूँ बेटा, और कोशिश करना है कि आपको खुद से बनाना है, स्वयं बनाना है। एक बार मैं पढ़ रहा हूँ क्वेश्चन क्या लिखा है। Receipt and payment account of Bombay Medical Aid Society for the year ended 31 December 2016 are as follow. आपको आरपीए दिया हुआ है, मतलब पैसा आया पैसा गया, एक बार पढ़ लेते हैं। सब्सक्रिप्शन अपने को मिला इस साल पचास हजार रुपए का। हाँ ये देखो फर्नीचर बेचा है, ब्रैकेट में क्या दिया, बुक वैल्यू चार हजार, और बेच के पैसा कितना मिला पाँच हजार। आरपीए अकाउंट में जितना पैसा मिलता वो आता है, तो हमको मिला कितना पाँच हजार रुपए, मतलब चार हजार की चीज को आपने पाँच हजार में बेचा, ठीक है, दिमाग में रखना। हाँ पेमेंट में देखते हैं, पेमेंट फॉर मेडिसिन सप्लाई, क्या लिखा है, पेमेंट फॉर मेडिसिन सप्लाई। आप मेरे को बता सकते हैं बेटा इसकी एंट्री क्या पास हुई होगी, इसकी एंट्री क्या पास हुई होगी बताइए। पेमेंट फॉर मेडिसिन सप्लाई, इसकी एंट्री क्या पास हुई होगी, देखते हैं कौन सा एंट्री बनाता है। क्रेडिटर डेबिट टू कैश, याशिका ने आंसर दिया, ठीक है जी। और देखते हैं और किसका आंसर है, क्रेडिटर टू बैंक, ओके गुरसिमर ने आंसर दिया। सप्लाई डेबिट टू कैश, श्रेयांश बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बेटा, प्रथम बिल्कुल सही है। ऐसा मत सोचना कि एंट्री बनेगी मेडिसिन डेबिट टू कैश, नहीं बेटा ये गलती है। पेमेंट फॉर मेडिसिन सप्लाई, जो मेडिसिन जो सप्लाई किया था ना उनको पेमेंट कर रहे हैं, मतलब एंट्री क्या बनी होगी, अपनी एंट्री बनी होगी बेटा creditor account debit, creditor account debit to cash कितना तीस हजार रुपए। मतलब जब क्रेडिटर अकाउंट बनाओगे ना आपके दिमाग में आ रहा होगा उसके डेबिट में आएगा, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ रहे हैं। इसके बाद सैलरी का पेमेंट है, सैलरी एक्सपेंस दिया है, इक्विपमेंट परचेज दिया है। इक्विपमेंट परचेज मतलब एसेट है, ये मालूम है आपको, तो ठीक है जी आगे बढ़ते हैं। अब देखो एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखते हो क्या क्या लिखा है। आंसर मैं जब बोलूंगा तब देना बेटा ना, तब मजा आएगा। चलो देखो क्या लिखा है, ये वन वन सिक्सटीन और थर्टी फर्स्ट दिसंबर सिक्सटीन, अपना ईयर एंड कब है थर्टी फर्स्ट दिसंबर सिक्सटीन। <clears throat> इसका मतलब क्या हो गया, ये आपको ओपनिंग बैलेंस दिया है, ये आपको क्लोजिंग बैलेंस दिया है, ठीक है। हाँ किसका किसका दिया है एक बार देखते हैं। सब्सक्रिप्शन ड्यू, इसका मतलब आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन का ओपनिंग बैलेंस भी है, क्लोजिंग बैलेंस भी है। सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस, जो अपने को एडवांस में सब्सक्रिप्शन है उसका ओपनिंग क्लोजिंग दोनों दिया है, ठीक है। स्टॉक ऑफ मेडिसिन, समझ गया ना, मेडिसिन, मेडिसिन भी आ गया, कंज्यूमेबल आइटम, उसका opening stock <clears throat> closing stock. Amount due for medicine supply, amount due for medicine supply, और इसके बगल में क्या लिख दिया मैंने, advance to supplier of medicine. आप बताओ ना बेटा, ये advance due for medicine supply एक है और एक है advance to supplier of medicine, तो ये क्या है बताओगे क्या? मैंने ब्रैकेट में जो लिखा है ये क्या है, एसेट की लायबिलिटी है।
Amount due for medicine supply, हाँ ये कौन है बेटा, ये अपना, ये अपनी लायबिलिटी है, ये अपनी लायबिलिटी है। और ये जो सेकंड लिखना है advance to supplier of medicine, मतलब हमने, हमने सप्लायर को एडवांस दिया है, तो ये अपने लिए क्या है बेटा, ये अपने लिए एसेट है। हमने सप्लायर को एडवांस दिया है, इसका मतलब ये अपने लिए क्या है बेटा, एसेट है, ठीक है। मतलब जो क्रेडिटर अकाउंट है ना, कुछ क्रेडिटर अपनी लायबिलिटी और कुछ क्रेडिटर अपनी एसेट है, तो क्रेडिटर अकाउंट दिमाग में रखना, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको दिया है सैलरी आउटस्टैंडिंग, प्रीपेड सैलरी। देखो देखो देखो, सब्सक्रिप्शन के बारे में भी आउटस्टैंडिंग भी है और एडवांस में भी है, और जो सैलरी मतलब जो एक्सपेंस है वो भी आपका आउटस्टैंडिंग भी है, प्रीपेड भी है, ओपनिंग भी है, क्लोजिंग भी है, मतलब आप देख सकते हो। फिर sundry expenses outstanding, sundry expense का केवल आउटस्टैंडिंग दिया है, साल का शुरू का इतना, साल का अंत का इतना, ठीक है। वैल्यू ऑफ इक्विपमेंट मतलब साल के शुरू में अपने पास पचास हजार का था, साल के आखिरी में अड़तालीस हजार है। फर्नीचर फिफ्टी टू थाउजेंड का था साल के शुरू में, साल के आखिरी में चालीस हजार का है, ठीक है। आगे you are required to show the amount which will be transfer to income expenditure account for the year ended thirty first December two thousand sixteen. मतलब ये पूरे क्वेश्चन को पढ़ के आपको ये निकालना है कि कितना इनकम एक्सपेंडिचर में क्या-क्या अमाउंट जाएगा। तो मैं स्टार्ट करता हूं बेटा, मैं थोड़ा रुक के बनाऊंगा, पहले कई लोग ने आंसर निकाल दिया है। सबसे पहले हम बात करते हैं सब्सक्रिप्शन के बारे में। Subscription account to be transferred to income expenditure account, ठीक है जी, ओके। तो मैं इसको बनाऊंगा बेटा पहले प्लस माइनस की विधि से। तो प्लस माइनस की विधि से क्या आएगा, सबसे पहले मैं क्या लिखूंगा, सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, <clears throat> ये मैं कहां से लिखूंगा, आरपीए से, ठीक है, आरपीए में। अब आपको मालूम है कि बेटा दो चीजें होती है प्लस, <clears throat> दो चीजें क्या होती है प्लस, और दो चीजें क्या होती है माइनस। देखो वापस से रिवीजन हो रहा है बेटा, ये याद कर लो, दो चीजें होगी प्लस, दो चीजें होगी माइनस। हाँ जी, पहले प्लस में क्या करने वाला हूँ, पहले, पहले मैं फॉर्मेलिटी लिख देता हूँ, उसके बाद मैं लिखते जाऊंगा, ठीक है। हाँ जी, प्लस क्या करूंगा मैं, outstanding subscription at the end, at the end of year, साल के आखिरी में जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है इसको मैं करूंगा, ये, ये एट द एंड को मैं क्या करूंगा प्लस, ठीक है। तो उसका जो उल्टा होगा उसको मैं माइनस कर दूंगा, मतलब outstanding subscription at the beginning, इसको मैं क्या करूंगा माइनस। कितना सिंपल है देखो बेटा, इसको मैं माइनस करूंगा। हाँ, अब इधर प्लस में क्या करूंगा, जो एडवांस सब्सक्रिप्शन है, जो एडवांस सब्सक्रिप्शन बिगिनिंग का है उसको मैं प्लस करूंगा। भाई आउटस्टैंडिंग एंड का मैं प्लस कर रहा हूं तो बिगिनिंग का एडवांस सब्सक्रिप्शन मैं प्लस करूंगा और इसका उल्टा माइनस कर दूंगा, मतलब एडवांस सब्सक्रिप्शन जो ईयर एंड का होगा इसको मैं कर दूंगा माइनस, ओके। तो अब जो अमाउंट है इस अमाउंट को हम लोग लिखते आते हैं फटाफट। ये नोट्स मेरे सामने, मैं बेटा अमाउंट देख देख के लिख रहा हूँ। हाँ, आपको आरपीए अकाउंट में कितना दिया देखो आप, पचास हज़ार रुपये। इससे हम स्टार्ट करेंगे पचास हज़ार से, तो ये आरपीए अकाउंट में आ गया बेटा पचास हज़ार रुपये, ये मैंने लिख दिया पचास हज़ार रुपये। हाँ, अब मैं आता हूँ सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग। ये देखिए आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन बिगिनिंग का है पंद्रह सौ और एंड का है बाईस सौ, तो एंड को प्लस करते हैं, बिगिनिंग को माइनस करते हैं, तो एंड को ट्वेंटी टू हंड्रेड ये कर देंगे प्लस, और बिगिनिंग का कितना दिया बेटा आपको, बिगिनिंग का दिया हुआ है फिफ्टीन हंड्रेड, इसको मैं माइनस कर दूंगा। हमेशा माइनस को किस में लिखते हैं बेटा, ब्रैकेट में, भूलना मत, ठीक है। अब एडवांस के बारे में बात करते हैं। एडवांस में देखो बारह सौ ओपनिंग है और सात सौ क्लोजिंग है, तो बारह सौ को अपने को प्लस करना पड़ेगा बिगिनिंग का, बिगिनिंग को प्लस कर दो और सेवन हंड्रेड जो एंड उसको माइनस कर दो। तो ये प्लस माइनस करने के बाद जो अमाउंट आएगा वो आएगा fifty one thousand two hundred rupees. और बड़ी खुशी की बात है कि लगभग सब लोगों ने सही बनाया है। और आपको मालूम है एग्जाम में अगर केवल आपका एनपीओ में कुछ गलती हो जाती है, लेकिन अगर आपका, अगर आपका, अ, ये भी पार्ट सही है ना, तो इसमें भी कम से कम दो नंबर मिलेंगे आपको। अगर ये दस नंबर, अगर आपका सोलह नंबर या दस नंबर का रहेगा ना, तो केवल सब्सक्रिप्शन अकाउंट भी सही रहेगा ना, तो उस केस में आपको मार्किंग मिलेगी। इस चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला मेरा सवाल है, आपको बनाना है बेटा फटाफट सैलरी अकाउंट। मेरे को ये बताना है कि सैलरी अकाउंट कितना आपको ट्रांसफर करना पड़ेगा, सैलरी अकाउंट कितना इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में ट्रांसफर करना पड़ेगा। इसको भी मैं क्या बनाऊंगा, इसको भी मैं बना लेता हूं बेटा। अक-, चलो एक काम करते हैं, मिक्स करते हैं। सैलरी अकाउंट को ना, मैं जो सैलरी है ना, इसको मैं अकाउंट बना के बताता हूं आपको, तो मिक्स हो गया। ये मैंने स्टेटमेंट बना दिया, ये अकाउंट बना लिया। उसका तरीका देखो, सबसे पहले, सबसे पहले ये भूल जाना कि आप एक्सपेंस अकाउंट बना रहे हो, ये आपका एक्सपेंस अकाउंट भी है और आपका एसेट लाइबिलिटी सब अकाउंट है। तो हमको मालूम है कि एसेट का ओपनिंग बैलेंस होता है और प्रीपेड सैलरी जो होती है ना वो एसेट है। तो डेबिट में क्या आएगा, to prepaid salary opening balance, <clears throat> opening balance. तो जो क्लोजिंग बैलेंस है वो यहां लिख दूं मैं, प्रीपेड सैलरी क्लोजिंग बैलेंस, ठीक है। फॉर्मेट एक बार समझ लो बेटा, कितना आ रहा है अमाउंट, एक बार मेरे पास आंसर है, गुरसिमर का आंसर है ट्वेंटी एट वन हंड्रेड। सब लोग निकालते आओ बेटा, सब लोग निकालते आओ। और अकाउंट समझ लो, जिसको अकाउंट में दिक्कत आ रही है, सिंपल है, प्रीपेड एसेट है ना, तो एसेट का डेबिट बैलेंस होता है, तो हमने लिख दिया। ओके, क्वेश्चन शो करिए, ये है बेटा क्वेश्चन, ये है बेटा क्वेश्चन।
एक बार फटाक से ना आप एक आ, इसका फोटो ले लो, आप फोटो ले लीजिए फटाफट ताकि आप सॉल्व करते रहो, ठीक है। पॉज करके फोटो ले लीजिए, मैं आगे बढ़ रहा हूं बेटा। हाँ, अब आउटस्टैंडिंग सैलरी जो होती है वो लायबिलिटी है, लायबिलिटी का क्रेडिट बैलेंस होता है, तो मैं इस साइड लिखूंगा by outstanding salary, opening balance, तो क्लोजिंग बैलेंस रिवर्स साइड आएगा, outstanding salary closing balance. Format समझ लो, <clears throat> दोनों तरीके से बता रहा हूं बेटा आपको। हाँ, अब सैलरी जब आप पे करोगे तो एंट्री क्या बनाओगे, salary account debit to cash, तो ये आ गया टू कैश, ये कहां से मिलेगा मेरे को, आरपी अकाउंट से, ओके। बस, और जो बचेगा वो अपना ट्रांसफर हो जाएगा इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट, ये मैं लिखूंगा balancing figure, simple balancing figure, okay. ये अब हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने अकाउंट को। अरे रे कहाँ चले गया भाई, इतना स्पीड से मत जा। हाँ ये है। चलिए सबसे पहले अपन लोग ओपनिंग बैलेंस लिख देते हैं, ओके। हाँ अब मैं बता दूं आंसर 28,100 जिसका भी आ रहा है बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। सेजल ने आंसर दे दिया, कोमल, हर्षिता, पीयूष, यस, सूरज ने बिल्कुल सही आंसर दिया, श्रेयांश सही आंसर दे चुके हैं बेटा पहले से। चलो अब मैं स्टार्ट कर रहा हूं। हाँ जी, सबसे पहले प्रीपेड सैलरी देखो आप, सबसे पहले मैं ले रहा हूं बेटा प्रीपेड सैलरी, कलर चेंज कर रहा हूं ग्रीन कलर। हाँ प्रीपेड सैलरी ओपनिंग है 400, क्लोजिंग है 800, ठीक है, लिखते आते हैं। ओपनिंग है 400, क्लोजिंग है 800, ठीक है, प्रीपेड हो गया। आप तरीका भी समझते हो बेटा कैसे अपने को फास्ट काम करना है। इसके बाद ये देखिए सैलरी आउटस्टैंडिंग, हाँ जी 500 ओपनिंग है, क्लोजिंग है 1000। आउटस्टैंडिंग सैलरी कितना कितना दिया बेटा, कहाँ गया कहाँ गया अकाउंट, हाँ ये दिया है, ओपनिंग दिया है मेरे को 500 और क्लोजिंग दिया है, क्लोजिंग दिया है कितना दिया बेटा, 1000। एक बार चेक कर लूँ वापस, हाँ 500 ओपनिंग है, क्लोजिंग है 1000, ठीक है। अब सैलरी हमने पे कितना किया, पे कितना किया सैलरी देखो अट्ठाईस हज़ार रुपये का पेमेंट हुआ है, तो ये पेमेंट में दिखा दो आप, ये 28,000 रुपीज़। और जो बैलेंसिंग फिगर बचा, जो बैलेंसिंग फिगर बचा 28,100, ये अपना कहाँ जाएगा, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। तो एक बार फटाफट बताओ बेटा, दोनों से कंफर्टेबल हो क्या? मैं एक बार फिर से बता दूं आपको, एग्जाम में जब अकाउंट बनाने की बात करेगा तो अकाउंट बनाना पड़ेगा, मजबूरी है, तो इसको इग्नोर मत करना बेटा, इसलिए मैंने आपको अकाउंट भी बना के सिखा दिया। और जब अकाउंट बनाने का नहीं बोलेगा तो फिर हम स्टेटमेंट बना लेंगे, प्लस माइनस करना बड़ा ईजी रहेगा। वर्किंग नोट की जगह आप डायरेक्ट इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में भी प्लस माइनस करके दिखा सकते हैं, ओके। चलिए अगला पॉइंट बात करें। हाँ जी, अब मेरे को फटाफट बताना है बेटा, सुनिए, मैं तीसरे वर्किंग में आ गया हूं, थर्ड वर्किंग। हाँ जी, medicine consumed during the year, क्योंकि जितना मेडिसिन कंज्यूम करेंगे, यूज करेंगे, वो ट्रांसफर कहाँ होगा, वो ट्रांसफर कहाँ होगा, transfer to, transfer to income expenditure account. ठीक है जी, ये आपको मालूम है। तो अब अच्छा आ चुका है आंसर, याशिका ने आंसर दे दिया 28,000। अमन, प्रथम, पीयूष, क्या बात है। श्रेयांश का आंसर आ रहा है 33,000। तो आ, मैं आंसर को एक बार रुकता हूं, पहले, पहले हम लोग डिस्कशन करते हैं बेटा। सबसे पहले आपको मालूम है कि जब भी कंज्यूम के बारे में बात होगी और हमको क्वेश्चन पढ़ के दिमाग में आ जाता है कि क्रेडिटर के अकाउंट दिए हुए हैं आपको और ये मेडिसिन का स्टॉक आपको दिया हुआ है, तो हमको दोनों अकाउंट बनाने पड़ेंगे, इसलिए मैंने पहले कॉन्सेप्ट दे दिया था। ठीक है, चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अकाउंट बनाएंगे, मेडिसिन अकाउंट एक बनेगा और इसी के बाद क्या बन जाएगा, क्रेडिटर अकाउंट। क्रेडिटर अकाउंट, ये दोनों हमरा ही है बेटा, लगभग हर क्वेश्चन में दोनों हमरा ही रहेंगे, मतलब एक साथ आपको दिया रहेगा। अब पहले मैं फॉर्मेटिंग में आता हूं। मेडिसिन अकाउंट, इसका जो ओपनिंग स्टॉक यहां पर आएगा डेबिट में, जो क्लोजिंग स्टॉक है क्रेडिट में आएगा। और जब आप मेडिसिन परचेस करोगे तो, अ, जो परचेस है वो नेचुरली डेबिट में आएगा। फॉर्मेट पहले दिमाग में उठा लो, क्योंकि एंट्री क्या बनाएंगे अपन, मेडिसिन जो आप परचेस करोगे तो medicine account debit to cash या टू क्रेडिटर, अगर आपने उधार में परचेस किया, ठीक है। और ये क्या आ जाएगा, कंज्यूम्ड, ये आ गया बेटा बैलेंसिंग फिगर। ये जो आएगा ना, ये अपने को निकालना है और ये ट्रांसफर होता है इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। पहले मैं फॉर्मेट के ऊपर बात कर रहा हूं, ठीक है। हाँ, अब क्रेडिटर अकाउंट में आ जाओ। क्रेडिटर अकाउंट में आपको मालूम है ओपनिंग बैलेंस दोनों साइड आ सकता है, ओपनिंग बैलेंस, ठीक है, इधर भी ओपनिंग बैलेंस, पर डेबिट में ओपनिंग बैलेंस कब होगा, जब पिछले साल का कोई एडवांस होगा। तो केवल एडवांस, क्योंकि वो एसेट हो जाती है अपनी ना, तो इसका उल्टा क्लोजिंग बैलेंस इधर और इधर क्लोजिंग बैलेंस किसका, एडवांस का, ओके। और क्रेडिटर अकाउंट में क्या आएगा, अगर आपने क्रेडिटर को कुछ पेमेंट किया है तो एंट्री क्या बनाते हैं, creditor account debit to cash, तो इसके यहां पे आ जाएगा कैश जो भी आपने, और ये कहां से मिलेगा अपने को, आरपीए से, कितना पेमेंट आरपीए से मिलेगा, और जो बैलेंसिंग फिगर बचा वो क्या आ जाएगा बेटा, परचेस, ठीक है, ये बैलेंसिंग फिगर, और ये जो परचेस है इधर से उठ के किधर जाएगा, यहां पर, और फिर उसका जो बैलेंसिंग, मतलब पहले अपने को बनाना पड़ेगा क्रेडिटर अकाउंट और फिर अपने को बनाना पड़ेगा मेडिसिन का अकाउंट, ठीक है। तो चलो मैं पहले क्रेडिटर अकाउंट बनाता हूं। हाँ जी, आ जाओ मेरे साथ, स्टार्ट करो। क्रेडिटर अकाउंट ओपनिंग बैलेंस, ये देखिए ये अपना दिया हुआ है, ये, ये देखो ये अपना अमाउंट ड्यू फॉर मेडिसिन, मतलब ये आपके लाइबिलिटी वाला अकाउंट है। नौ हजार रुपये ओपनिंग बैलेंस है, तेरह हजार रुपये क्लोजिंग बैलेंस है। पहले इसको लिखता हूं, ये देखिए नौ हजार रुपये और तेरह हजार रुपये। पहले जो क्रेडिटर मेरी लायबिलिटी अकाउंट उसको लिख दिया, और लेकिन इस क्वेश्चन में आपको मालूम है एडवांस भी दिया हुआ है, तो अब मैं एडवांस पे आता हूं बेटा। ये देखिए एडवांस टू सप्लायर, इसको मैंने एसेट लिख के रखा था, एक हज़ार ओपनिंग बैलेंस है, दो हज़ार रुपये क्लोजिंग बैलेंस है, ठीक है, एक हज़ार और दो हज़ार रुपये। तो ये हाँ जी ओपनिंग बैलेंस एक हज़ार और क्लोजिंग बैलेंस दो हज़ार। ये तरीके से आप बनाइए बेटा, फटाफट बनते आएगा, ठीक है। और अब मेरे को क्रेडिटर अकाउंट में क्या चाहिए, कितना पेमेंट किया, तो ये देखिए अकाउंट, ये जो अपना आरपीए अकाउंट है, ये तीस हज़ार रुपये आपने पेमेंट किया इस साल क्रेडिटर को, तो एंट्री क्या बनाएगा, creditor account debit to cash. तो हमारा जो क्रेडिटर अकाउंट है ये देखिए, ये क्रेडिटर अकाउंट के डेबिट ये आ गया कितना रुपए, तीस हज़ार रुपये, ये हमने पे किया तीस हज़ार रुपये। हाँ, अब जो बैलेंसिंग फिगर बचा वो हमने परचेस किया होगा, तो क्रेडिटर अकाउंट का जो बैलेंसिंग फिगर है वो आ गया अपना थर्टी थ्री थाउजेंड। ये कितना आ गया बेटा, आप लोग निकाल चुके हैं थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज। तो ये आ गया अपना, अ, क्रेडिटर परचेस आ गया। अब इसको मैं ट्रांसफर करूंगा परचेस में, तो ये मैंने लिख दिया पहले ही थर्टी थ्री थाउजेंड और ब्रैकेट में ये किससे बनाया, ये किससे बना, फ्रॉम क्रेडिटर्स अकाउंट से, ठीक है। और अब मैं मेडिसिन अकाउंट स्टार्ट करता हूं। मेडिसिन अकाउंट में क्या क्या लिखना पड़ेगा मेरे को, ओपनिंग और क्लोजिंग, ठीक है जी। तो मेडिसिन का ओपनिंग स्टॉक देखिए ये दिया है अपने को, ये दस हजार रुपये का ओपनिंग स्टॉक है, पंद्रह हजार रुपये का क्लोजिंग स्टॉक है, ठीक है। तो ये लिख दो यहाँ पे बेटा, ये मेडिसिन का दस हजार रुपये का ओपनिंग स्टॉक दिया है और क्लोजिंग स्टॉक आपको दिया है पंद्रह हजार रुपये का। तो अब जो बैलेंसिंग फिगर बचा मेडिसिन का वो अपना, वो अपना क्या दिखेगा, कंज्यूम। तो ten plus thirty three minus fifteen, ये आ गया ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज। ओके, तो बहुत क्वेश्चन में आपको ये दोनों अकाउंट बनाने पड़ते हैं, तो मैं इसलिए बेटा जो जो चीज़ें बहुत कॉमन है ना उसको मैं क्लियर करना चाहता हूँ और हर कॉन्सेप्ट को अपन कवर करना चाहते हैं। चलिए ये भी खत्म हो गया, तो अब आगे बढ़ते हैं। अब जरा मेरे को बताइए, मेरे को बताइए, अब मैं बनाना चाहता हूँ इक्विपमेंट अकाउंट, क्योंकि आपको एक बात मालूम है, आपको बोल क्या रहा है, आपको बोल रहा है, आपको बोल रहा है कि इनकम एक्सपेंडिचर में क्या क्या जाएगा। तो जो भी एसेट रहती ना, उस एसेट का जो डेप्रिसिएशन है वो कहाँ पे जाता है बेटा, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में, ये आपको मालूम है अच्छे से, ठीक है। तो अब आपका काम क्या है, इक्विपमेंट अकाउंट दो एसेट है और एक है फर्नीचर अकाउंट, एक है फर्नीचर अकाउंट, ठीक है। तो आपको फटाफट ये निकालना है कि इक्विपमेंट और फर्नीचर में कितना अमाउंट है जो आपका इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में जाएगा। तो ये दोनों आप, मैं आपको, अ, तीन चार मिनट का टाइम ये क्वेश्चन आपके सामने रख रहा हूँ, ठीक है। इसको आपको निकालना है बेटा, ये देखिए ये पूरा क्वेश्चन है, इसको निकालिए और कमेंट कीजिए। तो मैं दो मिनट का, दो तीन मिनट का मैं ब्रेक ले रहा हूँ, आपको बनाना है।
हाँ जी, आंसर्स आ चुके हैं कई लोगों के। इक्विपमेंट 17,000 और फर्नीचर आ रहा है 8,000। ओके, आ, देखिए बेटा किसका सही है, स्टार्ट करूं मैं। <clears throat> सबसे पहले इक्विपमेंट अकाउंट, हाँ जी बेटा आपको मालूम है एसेट अकाउंट का ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस, ठीक है। तो जो इक्विपमेंट अकाउंट है ना, और अगर आपने परचेस किया होगा तो यहाँ पे आ जाएगा टू कैश, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है। अब इक्विपमेंट बेचा तो है नहीं, तो एक बार देखिए यहाँ पे इक्विपमेंट के बारे में क्या क्या दिया है। ओपनिंग बैलेंस दिया फिफ्टी थाउजेंड, क्लोजिंग बैलेंस दिया फोर्टी एट थाउजेंड, ठीक है। तो सबसे पहले आप ओपनिंग क्लोजिंग लिख दो, फिफ्टी थाउजेंड ओपनिंग बैलेंस आपको दिया है फिफ्टी थाउजेंड, क्लोजिंग बैलेंस आपको दिया है फोर्टी एट थाउजेंड, ओके, क्वेश्चन में दिया है। हाँ, इसके बाद अब हमको देखना है कि ये परचेस सेल हुआ है क्या, तो ये आरपीए अकाउंट में देखिएगा, आरपीए अकाउंट में रिसीट में देखो फर्नीचर बिका है, मतलब इक्विपमेंट के ऊपर कोई चक्कर नहीं है। हाँ, इधर देखो इक्विपमेंट परचेस हुआ है पंद्रह हजार का, तो इक्विपमेंट परचेस करोगे तो आप नेचुरली इक्विपमेंट अकाउंट के डेबिट में देखोगे, एसेट अकाउंट है ना भैया, एसेट खरीदते तो एसेट बढ़ती है, तो इसलिए डेबिट साइड आएगा। तो कितने का आपने परचेस किया, फिफ्टीन थाउजेंड, बेचा वेचा कुछ है नहीं, तो जो भी बैलेंसिंग फिगर होगा ना वो अपना क्या आ जाएगा, डेप्रीशिएशन। तो बैलेंसिंग फिगर आ गया अपना सिक्सटी फाइव माइनस फोर्टी एट, तो ये आ गया बेटा सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़। तो आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर है, सेवनटीन थाउजेंड निकाल के रखो आपने। अब मैं बात करता हूँ फर्नीचर की, तो फर्नीचर में अगेन फर्नीचर में भी ये भी एक एसेट अकाउंट है, तो सीधा फॉर्मेट लिख दो कैश, जो आपने परचेस किया होगा तो टू कैश, इधर क्लोजिंग बैलेंस आएगा। फर्नीचर बिका है लेकिन ध्यान रखना, ठीक है, तो फर्नीचर में डेप्रिसिएशन बैलेंसिंग फिगर आएगा, लेकिन जो आपने फर्नीचर को बेचा है, जो आपने फर्नीचर को बेचा है तो वो भी लिखना पड़ेगा कैश, और ये कौन सी वैल्यू से आएगा, बुक वैल्यू से, भूलना मत, कौन सी वैल्यू से, बुक वैल्यू से। क्यों आएगा, तो आपको बेटा एंट्री कुछ याद है क्या भाई, मान लो दस हज़ार रुपये के फर्नीचर को आपने बारह हज़ार रुपये में बेचा मान लीजिए, तो एंट्री क्या बनाते हैं, कैश अकाउंट डेबिट बारह हज़ार रुपये, ठीक है, टू फर्नीचर दस हज़ार, तो फर्नीचर को आपने क्रेडिट कितने से किया, आपने बुक वैल्यू से क्रेडिट किया, ठीक है, और बाकी जो बचता है ना वो पीएल अकाउंट में ट्रांसफर होता है नॉर्मल केस में, ठीक है ना। तो फर्नीचर अकाउंट में दस हज़ार रुपये आएगा, जस्ट एग्जाम्पल के लिए आपको दे रहा हूँ, ओके। तो अब यहाँ पर आप देखिए जो फर्नीचर आपने बेचा है ना, अब फर्नीचर के बारे में इंफॉर्मेशन लिख देते हैं यहाँ पे क्या क्या दिया देखो आप। फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस है फिफ्टी टू, क्लोजिंग बैलेंस है चालीस हज़ार रुपये, लिखते हो आप फटाफट। ये आ गया फिफ्टी टू थाउजेंड ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस आपको दिया है फोर्टी थाउजेंड, ये मैंने लिख दिया फोर्टी थाउजेंड जी। अब ध्यान रखना करेंट ईयर में जो भी परचेस है वो कहाँ मिलेगा, आरपीए में। तो ये आरपीए अकाउंट आ जाओ, ये देखो आरपीए अकाउंट आ जाओ। आरपीए अकाउंट में अपने फर्नीचर बेचा है पाँच हज़ार में, लेकिन उसकी बुक वैल्यू कितनी थी, चार हज़ार, और परचेस है नहीं क्योंकि पेमेंट साइड कुछ नहीं दिखा है, तो चार हज़ार रुपये का जो अपने सेल किया है वो लिख दो यहाँ पे, ये फोर थाउजेंड बुक वैल्यू, ओके। और, अ, फर्नीचर परचेस तो कुछ दिया नहीं है क्वेश्चन में, तो इसको मैं कर दूं नील यहाँ पे। और जो बैलेंसिंग फिगर है, बैलेंसिंग फिगर जो है वो क्या आ जाएगा, डेप्रीशिएशन। तो एक बार चेक कर लो बेटा, ये बैलेंसिंग फिगर कितना आ गया अपना, एट थाउजेंड।
ये आ गया आपका डेप्रिसिएशन। ओके, चलिए ये भी खत्म कॉन्सेप्ट। और, और क्या बचा, और क्या बचा, और क्या बचा, हाँ एक आखिरी बच गया बेटा, सन्ड्री एक्सपेंस। ये देखो सन्ड्री एक्सपेंस, ये भी तो दिया ना आउटस्टैंडिंग, तो सन्ड्री एक्सपेंस इनकम एक्सपेंडिचर में कितना आएगा, तो ये कुछ नहीं, मैं यही बता देता हूँ बेटा आपको। ये एक्सपेंस है तो जो एक्सपेंस का फॉर्मेट ध्यान रखना। सबसे पहले एक हज़ार रुपये जो पेड है, सन्ड्री एक्सपेंस पेड कितना बेटा, एक हज़ार रुपये, ठीक है। अब आपको प्लस माइनस करना है, प्लस माइनस करना है, कितना लिखा आपने, आर्ची ने आंसर दिया नाइन हंड्रेड, ओके। कोमल का आंसर है नाइन हंड्रेड, प्रथम का आंसर आ चुका है नाइन हंड्रेड का, सबका नाइन हंड्रेड आ रहा है। क्या बात है बेटा, दिल जीत लिया आप लोगों ने। हाँ जी, ये पेड आ गया। अब उसमें आपको प्लस माइनस करना है। क्वेश्चन में क्या लिखा देखो आप, ये सन्ड्री एक्सपेंस जो है ना आउटस्टैंडिंग है, केवल आउटस्टैंडिंग का दिया है। तो आपको मालूम है ना बेटा, आउटस्टैंडिंग जो एंड का है इसको प्लस करेंगे और आउटस्टैंडिंग जो बिगिनिंग का है उसको करते हैं माइनस। तो आउटस्टैंडिंग एंड का कितना दिया आपको, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड प्लस कर दो और थ्री हंड्रेड कर दो माइनस, तो ये हो गया नाइन हंड्रेड। ये ट्रांसफर कहाँ पे होगा, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ओके, तो अब मेरे को ये बताइए, ये जो पहला जो मेरा पार्ट है ना एनपीओ का, मेरा पहला पार्ट है वो हो गया क्लियर। इसके द्वारा मैंने आपको बता दिया कोई भी इनकम हो बेटा, ये तो सब्सक्रिप्शन एक इनकम है, लेकिन और कोई भी इनकम है उसका प्लस माइनस क्लियर हो गया होगा, अकाउंट बना के क्लियर हो गया। कोई भी एक्सपेंस है, मैंने इसीलिए इस क्वेश्चन में क्या किया मालूम आपको, मैंने सैलरी का मैंने आपको, अ, दोनों दे दिया, प्रीपेड भी दे दिया, आउटस्टैंडिंग भी दे दिया, दोनों टाइप का, और सन्ड्री एक्सपेंस का केवल आउटस्टैंडिंग दिया। तो ये पूरा क्लियर है क्या बेटा? स्टेटमेंट के फॉर्म में भी आपको मेरे बच्चों को सब चीज आना चाहिए, मेरे बच्चों को केवल अकाउंट बनाना नहीं आना चाहिए या केवल स्टेटमेंट बनाना नहीं आना चाहिए, सब बनाना आना चाहिए। तो बताओ बेटा फटाफट दोनों एकदम। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट होता है कंजम्पशन वाला, वो मैंने बता दिया कि कंजम्पशन में हमेशा दो अकाउंट बनेगा, एक जैसे मेडिसिन की बात करते हैं तो मेडिसिन अकाउंट बनेगा और एक क्रेडिटर अकाउंट बनेगा, और दूसरा fix asset account, asset account बनाना आपको आना चाहिए क्योंकि उसमें डेप्रिसिएशन जो होता है ना वो आपको इनकम एक्सपेंडिचर में जाता है। तो यहां तक क्लियर है क्या, फटाफट बताइए, एकदम क्लियर है क्या, बताइए मेरे को फटाफट। ओके वेरी गुड, आप लोग का रेस्पॉन्स देख के आ गया है मुझे मजा। तो एक पार्ट हमारा हो गया बेटा क्लियर। चलो अब एक काम करो, ये क्वेश्चन नंबर टू, जो क्वेश्चन नंबर टू है, आ, ये मैं आपको, मैंने यहाँ पे क्या किया है, ये क्वेश्चन है और केवल प्रैक्टिस के लिए मैं यहाँ पे आपको बस सॉल्यूशन भी मैंने बना के रखा है और आपको मैं जस्ट दिखाते आऊँगा, फटाफट हम लोग बात करते आएंगे। ये कब का देखो, नवंबर, नवंबर ट्वेंटी के आरटीपी का क्वेश्चन है। फटाफट एक बार बता दूं आपको। <clears throat> क्वेश्चन में क्या लिखा है देखो आप, स्पोर्ट्स मटेरियल, स्पोर्ट्स मटेरियल देखते ही आपके दिमाग में आना चाहिए कंज्यूमेबल आ गया। क्या आ गया बेटा? कंज्यूमेबल, ठीक है, चीजें दिमाग में ओपन कर लो। Amount due for sports material मतलब क्रेडिटर। आपको मालूम है ना बेटा, ये दोनों का चोली दामन का साथ है, दोनों हम सफर हैं, हम साथ साथ हैं ये वाले दोनों। इसके बाद subscription due, subscription received in advance. अरे अपने बाएं हाथ का खेले बेटा, सॉरी ये राइट है ना, ये, ये बाएं हाथ का खेले बेटा। आगे बढ़ो, subscription received during the year, current year में इतना मिला। Payment for sports material during the year, sports material का हमने पेमेंट किया, इसका मतलब ये किसको पेमेंट किया आपने? क्रेडिटर को पेमेंट किया, ठीक है। देखो एग्जाम का क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद देखो ना कितना बच्चों टाइप का क्वेश्चन लगेगा ये। अब बोल क्या रहा है, calculate the amount of subscription and sports material that will appear in the income and expenditure account. आपको निकालना है कि सब्सक्रिप्शन इनकम एक्सपेंडिचर में कितना दिखेगा और स्पोर्ट्स मटेरियल कितना दिखेगा। तो आपको मालूम है स्पोर्ट्स मटेरियल जो अपने कंज्यूम किया होगा वो कहाँ दिखेगा, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। और क्या बोला देखो, and also show how this item would appear in the balance sheet as on thirty first this March two thousand twenty. आपको ये बताना है कि बैलेंस शीट में कितना आएगा। अरे पीयूष ने आंसर भी दे दिया थ्री लाख एटी फोर थाउजेंड। चलो सब्सक्रिप्शन के ऊपर बात करते हैं बेटा, एक काम करो आप लोग निकालो फटाफट कैलकुलेटर में प्लस माइनस करके, प्लस माइनस करके ये क्वेश्चन है, फटाफट निकालो बेटा, फिर मैं आपको आंसर दिखाने वाला हूं। अब मेरे को स्पीड चाहिए, स्पीड एक्यूरेसी आ चुकी है लेकिन स्पीड चाहिए बेटा। पीयूष देखो कब से आंसर दे के रखे, कोमल ने आंसर दिया, एक जीरो कम हो गया था लग रहा है कोमल का, इसलिए उन्होंने डिलीट कर दिया लिखने के बाद। चलो बनाओ बनाओ फटाफट फटाफट फटाफट, मेरे को अब स्पीड चाहिए बेटा। कोमल ने आंसर दिया थ्री एटी फोर, हर्षिता ने आंसर दिया थ्री एटी फोर। शुरू के पांच आंसर देखने के बाद मैं स्टार्ट करने वाला हूं। और जिनका सब्सक्रिप्शन आ चुका है वो निकालो, स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूम कितना है वो भी निकालिए फटाफट। अमन ने आंसर दे दिया थ्री एटी फोर, ओके। और, और, और जल्दी जल्दी, कृष्णा ने आंसर दे दिया three eighty four, okay. Sports material Yashika ने आंसर दे दिया two one seven five double zero, क्या बात है। चलो अब फटाफट दिखा दूं आपको, ये देखिए करेंट ईयर में जो मिला थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड मिला, इससे हमने स्टार्ट किया, दो चीजें करेंगे प्लस, दो चीजें करेंगे माइनस, और प्लस क्या करोगे आप, साल के आखिरी में जो आउटस्टैंडिंग है वो होगा प्लस, और बिगिनिंग में जो एडवांस है उसको करेंगे प्लस। ये दो चीज प्लस दिमाग में रख लो, ये आखिरी का, आखिरी का और ये ओपनिंग का, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सोलह हज़ार पाँच सौ आउटस्टैंडिंग है, सोलह हज़ार पाँच सौ प्लस हो गया। और एडवांस जो मिला ना वो ओपनिंग का है, बिगिनिंग का है नौ हज़ार, ये हमने प्लस कर दिया, सिंपल। इसका क्लोजिंग, इसका ओपनिंग, इसको प्लस करते हैं, इसके उल्टे को माइनस करेंगे तो ये इसका उल्टा ग्यारह दो सौ पचास, नौ पाँच हज़ार दो सौ पचास माइनस कर दिए तो आंसर आ गया three lakh eighty four thousand. RTP का क्वेश्चन है बेटा, देखो कितने इजीली, इजी तरीके से आप बना पा रहे हैं। हाँ ये हो गया खत्म। अब बात करते हैं स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूम का। यहाँ पे मैंने स्पोर्ट्स मटेरियल का मैंने स्टेटमेंट बना दिया, आप अकाउंट भी बना सकते हैं, दिक्कत नहीं है। तो अगर अमाउंट आएगा वो क्या आएगा मालूम है ना आपको, ये आएगा ओपनिंग, क्या क्या आता है मालूम है आपको, opening plus purchase minus closing, ठीक है। तो <clears throat> देखते देखते जरा यहाँ पे क्या क्या लिखा है। ओपनिंग जो परचेस है, जो परचेस है ना बेटा, ये परचेस आपको कहाँ से नहीं, ये देखिए ये स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूम, तो opening stock plus purchase minus closing, ठीक है। तो ओपनिंग, लेकिन परचेस के लिए क्या बनाना पड़ेगा, क्रेडिटर अकाउंट। तो ये मैं क्रेडिटर अकाउंट बना के दिखाता हूं आपको, क्रेडिटर का अकाउंट, ठीक है। चलिए क्रेडिटर, क्रेडिटर फटाफट आ जाओ भैया। आपको मालूम है पहले क्रेडिटर अकाउंट कंप्लीट होगा, तो अमाउंट ड्यू ओपनिंग है सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड, क्लोजिंग है नाइन्टी सेवन फाइव हंड्रेड, तो ये सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड ओपनिंग है, नाइन्टी सेवन फाइव हंड्रेड क्लोजिंग है। और क्रेडिटर को पेमेंट कितना किया अपन ने, आरपी अकाउंट देखो ये नीचे दिया, सॉरी आरपी नहीं दिया, दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये का पेमेंट है, तो ये दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये का हमने कर दिया बेटा पेमेंट। तो जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो क्या निकल जाएगा, परचेस। तो आप देख सकते हैं बेटा बैलेंसिंग फिगर है two lakh fifty five thousand, ये क्या हो गया परचेस। तो करेंट ईयर में अपन ने परचेस किया two lakh fifty five thousand. तो और बाकी सिंपल है बेटा, ये two lakh fifty five thousand जो है ना, ये, ये अपना कंजम्पशन के फॉर्मूले में क्या हो गया, ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेस और माइनस हो जाता है क्लोजिंग स्टॉक। तो यही फॉर्मेट में लिखा हुआ है यहाँ पे। तो जो परचेस है ये निकल के आ गया, यहाँ पे आ गया, और ओपनिंग स्टॉक दिया हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पे दिया है क्वेश्चन में। सेवेंटी फाइव थाउजेंड का ओपनिंग स्टॉक है, देख लो, ये देखो ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड का ओपनिंग स्टॉक है और one one two five double zero का क्लोजिंग स्टॉक है। तो ये हमने ओपनिंग और क्लोजिंग लिख दिया। तो ये जो बचा वो आ गया consume, which will be transfer to income and expenditure account. हाँ अब देखो अब क्या लिखा है, अब आपको बोला बैलेंस शीट बनाओ, आपको बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट बनाना है। यहाँ पे क्या बनाना है, बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट। ओके कैसे बनेगा, सिंपल है बेटा। बैलेंस शीट कब का बनाना है, देखो इकतीस मार्च दो हज़ार बीस का, कंफ्यूज मत होना, इकतीस मार्च दो हज़ार बीस का बैलेंस शीट बनाना ना, तो इकतीस मार्च दो हज़ार बीस के दिन जो जो एसेट है और जो जो लाइबिलिटी उसको लिखते जाओ। तो क्या क्या एसेट है, क्या क्या लाइबिलिटी है लिखें। चलो एक बार बताओ जरा मेरा लाइबिलिटी में आपने क्या क्या लिखा, पहले लाइबिलिटी खत्म करो। ये देखिए क्वेश्चन है, हाँ लाइबिलिटी में क्या क्या आएगा बताइए। ये पूरा मैं एक बार हटा देता हूं ताकि आपको क्लैरिटी रहे। चलिए आपको ये निकालना है कि बेटा लाइबिलिटी में क्या क्या आएगा, निकालिए लाइबिलिटी में क्या क्या आएगा, फिर हम एसेट साइड की बात करेंगे।
प्रथम ने आंसर दिया एडवांस सब्सक्रिप्शन। चलो बात करते हैं, ये देखिए एक बात पक्की है, एक बात पक्की है कि ये वाले जो बैलेंस है वही आएंगे, ये नहीं आएगा क्योंकि तो 1 अप्रैल 2019 का ओपनिंग का है, हमको, हमको बनाना है क्लोजिंग का, ठीक है। अब एक एक करके देखते आओ। सबसे पहले क्या लिखा है, स्टॉक ऑफ स्पोर्ट्स मटेरियल। किसी भी चीज का स्टॉक अगर अपने पास है ना तो नेचुरली अपने लिए एसेट है, तो ये एसेट में आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, amount due for sports material, मतलब ये क्रेडिटर का बैलेंस है और क्रेडिटर अपने लिए क्या होता है बेटा, लायबिलिटी है, तो लायबिलिटी साइड में आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद सब्सक्रिप्शन ड्यू, मतलब हमको सब्सक्रिप्शन लेना है तो 16,500 अपने को लेना है, तो ये अपने लिए एसेट है। और सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस, मतलब अगले साल का पैसा मेंबर ने इस साल दे दिया, तो ये अपने लिए लायबिलिटी है। खत्म हो गई बात बेटा, दो चीज एसेट में आएगी, दो चीज लायबिलिटी में आएगी, खत्म। अब इसको लिखने की जरूरत नहीं है मेरे को। क्या ये क्लियर है आपको? केवल ये चीजें आएंगी बेटा, ध्यान रखना, ये वाली चीजें आएगी, दो एसेट और दो लायबिलिटी है। अच्छा यहां पे देखो सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, इससे कोई मतलब नहीं है, और पेमेंट फॉर स्पोर्ट्स मटेरियल, इससे भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि बैलेंस शीट में केवल जिस दिन की बैलेंस शीट बनाते हैं उस दिन की एसेट और लायबिलिटी आती है। तो इज इट क्लियर बेटा, आपको क्लियर है क्या क्या मतलब? ये बैलेंस शीट पूरी नहीं बन रही है, ध्यान रखना, ये बैलेंस शीट का केवल एक एक्सट्रैक्ट है बेस्ड ऑन इंफॉर्मेशन, एकदम क्लियर है? ओके वेरी गुड। तो आज का टाइम खत्म हो चुका है बेटा। तो आज हम लोग ने जो बहुत बेस है, जो हर क्वेश्चन में आता है, वो हमने कवर कर लिया। और कल हम स्टार्ट करने वाले हैं, कल हम स्टार्ट करेंगे बेटा, सेम टाइम पे रहेगा। और कल का हमारा टारगेट रहेगा फंड बेस्ड अकाउंटिंग। ये भी काफ़ी दिक्कत करता है कई लोगों को, तो फंड बेस्ड अकाउंटिंग को मैं कल लेने वाला हूँ बेटा। ओके, तो उम्मीद है ये आपको पसंद आया होगा बेटा रिवीजन, और कॉन्फिडेंस आया होगा, ठीक है। ऐसे ही हम लोग साथ साथ चलते जाएंगे, एनपीओ खत्म करेंगे, फिर हम चालू करेंगे स्टॉक टेकिंग। ओके, तो आज के लिए इतना ही बेटा, एग्जैक्ट 8 बज चुका है। Take care, bye bye.